शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें कानून की दुनिया में बहुत बड़ी जगा बनाई है इन्होंने अदालत में केस जीतने के लिए इनका फेका हुआ हर तीर निशाने पर लगता है सच जूट के फर्क का ये यूँ खुलासा करते हैं यो इनसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए किसी भी जज़ की कलम इनकी दलीलों के खिलाफ नहीं उपते हैं आदमी तो इतने नेक हैं कि खुद की तारीफ सुनना भी पसद नहीं करते हैं जाओ तुम अपने कबार जाए जाओ क्यों प्रधान साब खुद की तारीफ सुनकर पसीन आ रहा है किसी के मुझसे कोई आवाज नहीं निगलेगी कि कहते हैं जब मेरा पाप मरा था तो मेरी मां की आवाज बत हो गई थी बच्पन में तुझे एक अध्याबक में सुधारा था उस अध्याबक की वज़ा से तुझे एक नहीं दिशा मिली थी और मुझे एक वकील की वज़ा से मुझे माफ कर दो लखते उसने फोन की लाइन काट दिये और उसने दर्वाजे भी बाहर से बंद कर दिये हैं मुझे माफ कर दो नहीं प्रदान साहब बड़ी बड़ी अदालतों में ऊची अवाज के साथ जिसकी उंगली उपते हो वहाद जोड़कर माफी मांगे अच्छा नहीं लगता मुझे मत मारो मुझे मत मारो मैं मैं कोरिट में तुमारे ले कुछ कुछ भी कर दो कभी देख नहीं पाएगा प्रदान देखता तो तू इंसानों जैसा है तो टांगे मूह हाथ सर पर तेरी नसल तेरी कौम कुछ और ही है तू इस दुनिया से अलग है प्रदान और हम अलग देखना चाहता है देख मेरे खुन का रंग लाल है तेरे खुन का रंग लाल नहीं हो सकता अलग प्रदान लगाद कर दिखने कर दो दो डख मेंक को बड़ा है उसको पकड़ने के लिए पुलिस बड़े जोर शोर से लगी हुई है सुना उसके बारे में खबर देने वाले को कुछ इनाम भी मिलेगा हाँ अगर उसके बारे में पुलिस को कोई खबर क्यों करेगा कानून और पुलिस भले उसे कूँ नहीं मानती हो मगर हमारे और तुम्हारे लिए उसे नेका मी क्या है ना इसने दिन को मारा है वो गुंड़े ही तो थे अरे कुछ नहीं हुआ अब तक यह लोगों को मारने के बाद भी वो अब तक पकड़ा गया शर्मा जी मैं तो कहता हूँ सीएम साब को इस काम के लिए स्पेशल फोर्स मंगानी पड़ेगी अरे वो तो बहुत ही शातिर और चालाक है उसने एक एक करके चार लोगों की जान ले ली है फिर भी पुलिस उसे चू नहीं सकी यह क्या है यह क्या है मैं तुम लोगों से ऐसी कोई बात नहीं सुनना चाहता चारो दरफ बंदो बस बड़ा दो हर गाड़ी चेक करो शहर का चपा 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 जान मारो मुझे उस आदमी की गिरफतारी तुरण चाहिए बस क्या सब्याना चाते हो तुम मुझे वह आदमी जिसे पुलिस किलर के नाम से चार्षिट कर चुकी है जिसे तीन तीन कतल करके पूरे शहर में दहश्यत पहला रखी है वह मुझे ता केस लेडर की बात कर रहा है तीन नहीं चार-चार खुन की है मैंने लगता है आश्याम का अखबार आपने पड़ा नहीं पुलीस मेरे नाम के साथ खुनी जोड़ दिया है मगर मैं खुनी तब ही माना जाऊँगा जब अदालत मुझे खुनी करार देगी और खुराना साहब आप जैसे काबल वकील के लिए मुझ जैसे लोगों को अदालत से बचाना चुटकियों का खेल है मिस्तर विशाल अगनोतर मैं आदालत में इंसाफ के लिए लड़ता हूं तुम जैसे खुनियों के बढ़रोवी करने के लिए तालिम नहीं लिया मैंने आप जो भी रहो खुन किया है तुमने गुना हुआ है कुमसे कोई कुना नहीं हुआ मुझ से जो हुआ उसे जीरा चाहता हूं क्योंकि मैंने कोई गुना नहीं किया है और आप आपके बारे में सब जानता हूं मैं कितने गुन्यकारों को छुड़ाया आपने और उनको छुड़ाने के लिए कितनी कीमत लिया आपने सब जानता हूं अब खुद को नंगा करने में ज्यादा वक्त बंदो कुराना साफ साफ बताओ के क्या रखम चाहिए पांच करोड़ दस करोड़ शराब क्योंगे बाई शराब नहीं पीता मिस्टर विशाल तुम ने अपने केस के लिए जो की मतलग आई है उससे मुझे इतराज नहीं है विशाल अगनियोत्री और पुलीस के बीच चल रही आँख में चॉली आज समाप्त हो गई विशाल अगनियोत्री ने आज पुलीस के सामने आत्मसमर्पन कर दिया इस सपराधी को चार बड़ी हस्तियों के कतल के मामले में चार्च शीट किया गया था और पुलीस इसकी तलाश में थी मिस्टर खुराना विशाल तो पुलीस के आगे सरेंडर करने का क्या यही मतलब है कि उसने ही खुन किये है आप घलत समय रहे हैं विशाल के सरेंडर करने के पिछे यह है को फिलाल की परिशानी उसे बचता जाता है अब अब तक अपने कारियर में कोई केस हारे तो पुलीस के फाइन में नाम चड़ना इसका पत्र यह नहीं कि वो फूनी हो जाता है इसका फैसा आदालत करेंगी आप इंतजार कि यह सच्चा ही सामने आ जाएगी यह पर बस तुभी साइन करने है विशाल कोट में तुम्हारे केस को दाखिला तो मिल गया है साथ तारिख मिली है पहली सुनवाई की मेरे खाल से यह मामला चार तारिखों तक खीचेगा मैंने तुम्हारी क्राइम ब्राइंड शिफ्ट करवाने के और्डर सकंसल करवा दिये हैं अब तुम यही रहोगा यहां कुछ अफिसर्स हैं मेरे पहास क्याद रखेंगी बस अब तुम्हारे कुछ गरबार्बत करने तैश में अगर तुम्हारा खुद पे गाबूतो रह तुम उसके साथ आप बेफिकर रहे हैं खुराना साहब मैं यहां कोई गलती नहीं करूंगा मैं भी नहीं चाहता कि मेरी चार्ज शीट में कोई छोटी मोटी बात चुड़े आप मुझे लेकर ऐसे ही परिशान है जिसे लेकर मैं वाकई परिशान है जिन्दके में कभी शिकस नहीं देखी शायद यह भी वजह हो सकती है खुराना साथ आपकी काबलियत पर आपसे स्यादा मुझे भरोसा है यह केस आप ही जीतेंगे यकीन कीजिए इस केस के बाद कानून के इतिहास में अपके नाबियाद रखा जाएगा भाई खुराना साथ ने तो कमाली कर दिया इसली तारीखों में क्या पुलिस की धच्चिया उड़ाई यह उन्होंने खुराना साथ जेजा वाकिल करूंकर को एक रिषा सकता है क्यां प्रिशान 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 विजो अविजो ! विशाल अगनी होत्री के लिए जितने भी सबूत मैंने जुटाए है पिछली तीन तारीखों से मिस्टर खुराना मेरी हर विटनेस हर एविडेंस का तोड निकालते आए है मिलाड मिस्टर खुराना अपनी काबलियत के दम पर जूट को सच्चाई के लिबास पेनाने में कामियाब हो चुके है लेकिन मेरा प्रियास अब भी जारी है कि अदालत कहीं कोई गलत फैसल ना सुना दे विशाल जैसे खुनी को बाइज़त बरी करने का मतलब देश के नौजवानों को अतंग के रास्ते पर जैक्शन मिलोड मिस्टर सिला इस केस के मुतलिक बातों से हट रहे हैं यहां अदालत में ये कारवाई चल रही है कि विशाल अग्नी हुत्रिका इन चार कतलों से तालिलुक है या नहीं और मेरे काबिल दोस्त वजा इस मुद्दे पर बात करने के इस देश के भविश्य के बारे में चिंता कर रहे है ओडर ओडर मिलोड मैं इनके बरेशानी समझ सकता हूँ पिछली तारिखों में विशाल अग्नी होत्रिके खिलाफ कोई सबूत या गवाज उटाने में ये लाकाम रहे है और आज की तारिख में भी अदालत के सामने कुछ कहे नहीं है रखने के लिए इनके बास कुछ भी नहीं बचा है परेशान होकर ये कुछ टडलते हैं तलाशते हैं और बाच्चित के रुख को कई और मोड देते हैं मिलाड मैं पिछली तारिक के उस मुद्बे को दुबारा उठाना चाहता हूँ मिलाड साथ नौंबर के ही रात एक बुढ़ी आवरत अपने बच्चे के साथ चेंबुर नाके बे एक रिक्षावाले से टकनाती है वहाँ मवजूद विशाल अग्री होतने के नजर उस हाथ से बरिपड़ती है वो भाग कर उस इक्षावाले को पकड़ता है और उस बुढ़ी आवरत और बच्चे को लेकर मॉंबे उस्पिल पहुशता है वहाँ के डूटी ओफिसर डॉक्टर परडेल अपने नजदी की पॉलिस टेशन शांतिनगर को इस केस के बारे में इन्फॉर्म कर देते है उसके बाद इंस्पेक्टर शर्मा और हवालदार मातरी अपनी कारवाई पूरी कर देते है मिलोड इस सच को साबित करने के लिए मैं आपके सामने कुछ सबूत और गाह पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ मिलोड ये पूरी तर साबित हो चुका है कि मेरे मुख्किल का इन में से किसी भी एक कत्र में कहीं कोई हाथ नहीं है अब ये सवाल उटता है ये बेकसुद नौजवान अपने सर पर चार चार खून के इल्जाम लेकर इस अदालत में क्यों खड़ा है मिलोड ये नौजवान पुलिस की जादी दुश्मन का शिकार हुआ है कुछ हर से पहले नादा चोप पुलिस सेशन में इस नए पुलिस की ज्यादती के खिलाफ आवाज हुटाई थी वहाँ उसकी पुलिस के साथ हाता पाई भी हुई थी जिसके लिए इसने चार राते पुलिस नाकप में गाड़ी तब से ये नौजवान पुलिस के नजरों में चड़ गया था फिर पुलिस ने अपने नाकामी को शुपाने और अपना सिक्का जवाने के लिए इन कत्लों के साथ इस विशाल का नाम जोड़ दिया था बस में लोड़ मैं चाहता हूँ इस नव जवान के साथ और ज्यात्ते ने की जाया अदालत अपना फैसला सुना कर इसे बाइज़ जद बरी करें अदालत में इस मामले की अब तक हुई कारेवाई पर गौर करने के बाद एक बात साफ हो जाती है कि पुलिस के पास ऐसा कोई ठोस सुबूत या गवाह नहीं है जिसके आधार पर मुल्जिम विशाल अगनिहोत्री को कातिल माना जाए वकिली सफाई की दलिले और विशाल के बचाव में रखे गए सारे सुबूत भी यही साबित कर रहे हैं लेहजा यह अधालत विशाल अगनिहोत्री को भाइजद परी आए कर दो है इस पर्गार्णीश न ही पाउट्रेन काह रहा है? कंथे? न एक मार्णीश न ही पाउट hyped चस्वीशआ न है? सभवे lep चट्पिश्कुराना की लाष बड़िया है in your कर दिया इसे मैंने और आप आप यह कुर्सी छोड़ दो आपको इस कुर्सी पबैटने का कोई हग नहीं अब बचा लिया आज मैंने आपको एक गलत फ़स्ला सुनाने जा रहे थे आप और ये ये चक्दीश कुराना इस इस अदारत में ये थावित कर दिया कि मैंने कोई खत कि अधालत इस पहले स Såp容 के सब कुझ जान ली था मुझसे मालु मैंने कि इसमेरे ऐख Украї और मेंने किसे कब कहा और किस हाल में मारा है इसमेरे मुझसे पूछाता कि अबर रहा है कि गोली मैंने कि तूरी से चलाई थी और कोई ऑनकि शीust लिगनो क्यास का गला कर आपकर मैंन अभर मजभ में आ रहा है? 10 क्रोड पर लिए थे, इसने मुझे बचाने के लिए जग्दी जग्दीश कुराणा कानुन का हिमायत ही नहीं कानुन के बजार में Sulky दूकान चला था मैंने कानुन से बचने के लिए नहीं कानुन की आखे खुलने के लिए अपना कैसिस के हाथों में दिया था यह अदालत है इंसाफ होता है यहाँ पर सच्चाई और जूट की पनक होती है यहाँ पर यही यहाँ पर कुछ नहीं होता सिर्फ वहिश्कार होता है वहिश्कार कानुम का वहिश्कार हर अदालत में जगंतिश खुराना जय से लोग करते हैं पहिश्कार और हरा अदालत में उचाइबार इनके जैसा ही एक आदमी बेटा होता है ऐसे ही और बेटे होते हैं यह सब तमाशमीनद लोग पुरा तमाशा मज़ा लेकर देखते हैं इनके लिए एदालत की कारवाई ओ यहां मदारी का खेल, मस्, मज़ा आना चाहिए, मज़ा, क्यों? आरा है ना मज़ा? मज़ा लो, मज़ा, कोच समझ में आरा मेजिस्टर जेवें डोग्रा सहेब? अरे, अगर तमाशा आई करना तो इतने बड़े तामजाम इतनी बड़ी जगा की क्या सरूरत है? अरा बंद करो यह सबकोच्छ एपरो आपोड़ोरो आपोड़ो आपोड़ो, मज़ा अरा लेचलो मुझे, लेचलो मुझे मुझे काल कौट्री में लेगी मैने चिसे भी मारा वो सब इसके जैसे थे, यहारामी जैसे लोग थे, वो सब कुछ समझ में आ रहा है, Magister J.1 Dogra Saher? कुछ समझ में आ रहा है? अरहा कुछ समझ में आ रहा है आपको? Magister J.1 Dogra Saher? अधालत में अपने के वकील को जान से मार देने की घट्ना ने ताहरे शहर को चौका दिया है अमिमे विशाल अग्नियोत्री ने अपने ही वकील जिग्दीश को रान की हत्या कर दी तेके आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए विशाल खुद किसी सा महीं मिलना चाहते हैँ लेकिन महीं किसी को कुछ नहीं पताना चाहता है तो आप किसी मौलत ओर दे दीजिए हम विशाल से फिर बात करते हैं और देखते हैं कि वो आपसे मिलना चाहता है या नहीं हम विशाल से मिलकर ही रहेंगे हमोश मने कहा ना आप मेंसे कोई भी विशाल से नहीं मिल सकता कई सामाजिक संगठनों और बड़ी हस्कियों की मांग पर सरकार विशाल अगनिहुत्री के केस के लिए एक जाच कमेटी का गठन कर रही है 15 सदुस्यों वाली ये कमेटी विशाल के केस से जुड़े हर पक्ष पर गौर करने के बाद अपना फैसला सुनाएगी देखो विशाल तुम क्या चाहते हो क्या नहीं चाहते हो बेशक ये तुम्हारी अपनी सोच है अपना फैसला है मगर तुम्हारा ये केस सब तुम्हारा जाती मसला नहीं रहा है इस शहर के हर आदमी की जुमाँ पर तुम्हारा ना है यहां तक की पुलिस डिपार्टमेंट की इमानदारी पर भी सवाल उट खड़ा हुआ है मैं जानता हूँ, तुमसे जो हुआ है वो एक तरह से गलत भी नहीं है यह हालात हमारे सिस्टिम नहीं तुम्हारे सामने खड़े कर दिये थे ठीक है तुमने चंद गलत लोगों को मारा है लेकिन विशाल इससे कहीं कोई बड़ा सुधार तो नहीं होने वाला कुछ और लोग भी है सजा के हगदार जो कुरसियों पर अब भी चिपकर बैठे हुए है विशाल तुम्हारा ये केस कमीडी के सामने खुलने से लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा हमारे डिपार्टमेंट के जिन करप्ट ओफिसर्स ने तुम्हारे खिलाफ बुराईयों का साथ दिया है वो लोग एक्स्पोज होने चाहिए उनके बारे में सबको पता लगना चाहिए विशाल सिस्टिम से जुड़ा हर आदमी बुरा नहीं है कुछ अच्छे और इमानदार लोग भी है उन्हीं की कोशिशों का ये नतीजा है कि आज भी आम लोगों का विश्वास हमने पुरी तरह से खोया नहीं है मैं और मेरे कई ओफिसर्स कमिटी के साथ को आपरेट कर रहे हैं और विशाल मैं चाहता हूं कि तुम भी हमारा साथ दो ठीक है कमिटी जो मुझ से पूछना चाहती है मैं बता दूंगा कानून का एक और निया तमाशा देखने को मिलेगा टीजीपी साहब लेकिन कमिटी को मिलने से पहले बापने घर जाना चाहूंका कि धुरेटा मुझ से एक और देखने। प्राप जगरी नगरिंग विपिन एंग झाल झाल मिस्टर विशाल अगनी होतरी डीजीबी साहब ने आपको हमारी इस कमेटी के बारे में काफी कुछ बता दिया होगा मैं और मेरे साथी कानून और ववस्ता के कई जिम्मेदार महकमों के साथ जुड़े रहे हैं हमने कई संगीन अपरादों पर अपने फैसले भी सुनाए है वैसे जर्म के लिए तो कानून का एक ही नजरिया होता है अपराद क्या है और उसके लिए क्या सजा होनी चाहिए लेकिन तुम्हारा ये पहला केस है जिसके लिए कानून को अपने उसूलों से हट कर सोचना पड़ रहा है मिस्टर विशाल तुम्हारे मामले की वो पक्ष यो पुलिस ने अदालत के सामने रखे हैं जैसे के तुम्हारी चार्जशीट तुम्हारे हक में या तुम्हारे खिलाफ मिले सुबूत कवा सिर्फ उनी को मदने नजर रखकर इस कमेटी का किसी नतीजे पर पहुँचने का कोई रादा नहीं है ये कमेटी तुम्हारे मामले से जुड़े दूसरे पक्ष को भी देखना चाहती है और हमें यकीन है कि तुम पूरा से योग दोगी मिस्टर कृष्ण मूर्थी आप मिस्टर विशाल गतल जैसा जुर्म किसी के हाथों भी एक जुनून में होता है और ये गुना हो जाने के बाद पस्ताव होता है मिस्टर खुराना को मारने के बाद ऐसा कुछ आपको भी महसूस हुआ मिस्टर कृष्ण मूर्थी एक गुनेगार को सजा सुनाने के بعد आपको कैसा महसूस हुता है जाहर है मुझे सुकुन मिलता है कि मैंने कंणून की हिफाज़त की है और एक अपरादी को सजा सुना कर एक नेक काम किया है यॉर राइट मिस्टर कृष्ण मूर्थी एक काम करने के बाद सुकुन दाहर पश्टावा नहीं होता आई ये अबजेक्ट मिस्टर चेर्मेंट मिस्टर विशायल अगनी होतरी को अपने बाचीत करने के ढंक पर कंट्रोल होना चाहिए सचाई के एक लब से तिल मिल आउट है अबी तो मैंने अध्य शुरू ही नहीं किया आज यहां कानून का हर आदमी सच्चाई इमानदारी और मर्यादा को ताक में रखे जबान पर इन लब्जों को लिए घुम रहा है अगर कानून कहीं कुछ होता तो मेरे नाम के साथ अपरादी नहीं जुड़ता इनसाफ के लिए मैं आतंग के रास्ते पे ना चलता लोग मुझे खुनी ना कहते कई खुनों के इल्जाम अपने सर पे लिए बैठाओ खुनी बनने के संसकार मुझे घर से नहीं मिले मेरे पिता जी एक स्कूल मास्टर थे पच्चों में अच्छे संसकार डालना उनका पेशा था अपनी तकलीबों को बूलकर दूसरों के लिए जिया करते थे वो मैं दिखाता हूँ दिखाता हूँ आप लोगों को यह अर्जिया यह अर्जिया उन्होंने अपने लिए निली की लोगों की तकलीबों को लेका सरकारी दफ्तरों में भटकते रहते थे वो कभी किसी की जमीन के लिए तो कभी किसी की बेटी की देहज के लिए तो कभी किसी गरीब की जिन्दिके के इलाज के लिए पढ़िया आप लोग पढ़िया पढ़िया हाँ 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 हमभक तो यह हुर हुर मत किया करो दाना डालने वाले पर कोई कुर रहता है क्या अरे हाँ हाँ जाटताओं कि तुम लोग नाराज हो सोंवार को नहीं आया था पिछले हाफ्ते अरे आरांग से कबूतर उड़ रहे हैं देख नहीं रहा है अपना सब काम वरोबा टाइम पे आप यादा गंटा लेट हुए हैं लेकिन गोविंद आ हाँ अरे मास्टर जी अप अब यह तो रात का उतारा है अचा अच्छा रात की चड़ी उतारने के लिए सुबह चड़ाते हो अगर चढ़ा करी रखना चाला चाहते हो यह ऊंटारते क्यों हो घुष अरे मास्टर जी टूह ऊष्मर्णेस मिलता है गोविंद तो तो बेफिते quanto जोगए था लिया साम की दारू का इंतिजाम हो गया ये लो ये मेर साब का लेटर है अब ये टाटा हॉस्पिटल में एडमिट हो जाएगा बिना किसी खर्चे के मास्टर जी आपने जो हमारे लिए इतना कुछ किया है मैंने दो चार दिन भाग दोड़ की न कौन सा आसमान उठा लिया मैंने कुछ नहीं किया मैंने जा जाके चाहे लेया मेरे अच्छी सी पुलीस ने मुर्ति चोरों को पकड़ा मुर्ति बरामत की मंदर के पुजारे को ग्रिफतार किया इशाल बाप ने पढ़ा यह दे मुझे अखबार ला मेरे पास दे वरना सुबा सुबा इनके हाथ लग गई न तो सार दें इस अखबार के खबरे चलेंगी सुबाच्छे बजए के निकले हुए अभी तक घर नहीं आए इसे कान चुपाऊ मैं यहां नहीं यहां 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 यह जून लेंगे यह यह जगे ठीक है पाइत्री कहां रह जाते हैं आप कहां रह गए थे यह भूल मंदिर में चड़ा देना विशाल गया नहीं बाहर बैठा है चाय पी रहा है मिल गया निकल रहे हो भाई आप आप जी नाच्टा किया हां कर लिया हां जरा जाते जाते बैंक से होते जाना मेरी पास्बुक कलेक्ट कर लेना जी अगली बार अपनी मा से कहना अकबार किसी अच्छी जगा चुपाया करे मूर्ति चोरी तुमने दी क्या नहीं मैंने ढूंड लिया हां लो बेटा घड़ी अरे मंदिर में एक मूर्ति की चोरी अच्छा मामा चलता हूं पुजारी गिरफतार यह रही आपकी चाय आग्या अरे गाहित्री तुम भी अपनी चाय लेकर यहां जाओ ना आओ यहां बै बैठ कर तुम्हारी दुनियादारी सुनूंगी तो घर का कामकाच कौन करेगा वैसे ब्यात सारा दिन इसी में जाएगा मंदिर पुजारी मूर्ति है ना इतने सारे काम पढ़े हैं मुझ से आशकल वैसे दौड़ दूप नहीं होती अपना बच्चा कामकाच से लगया है क उसकी ब्या की बात तो निकालो अरे हो जाएगा ब्या ब्या भी हो जाएगा अच्छा ये बताओ कैसी लड़की चाहिए तुम्हें अपने बेठे के लिए कांता मेरा नाष्टा लगाया हो मैम साब वेरी गुड़ यह क्या है कुमारी शाहादी के लिए मैम साब मैंने कहा ना मुझे इस तरह से शादी नहीं करनी अरे अरे कांता भाई मंगल तेरा भाई सवेरे सवेरे बाम फोड़ दिया इतने बड़े बड़े आद्मियों की तस्वीर मेरे कदमों में डाल दी अरे अरे यह तो दोती में ही कुछ किया अरे बेटी यह तो अमेरिका से डॉक्टर बन के आया है अरे यही तो आपका पुराना स्टाइल है डाड़ी पहले आप मुझे फोटोस दिखाएंगे फिर आप मुझे कहेंगे इनमें से कोई पसंद करो और फिर आप दोनों की कुणलिया मिलाएंगे और फिर आप ही में कुछ एक्साइटमेंट में मैं नए स्टाइल की शादी करूंगी अरे डाड़ी मजा तो जाबाए के कोई मुझे तक्राएं में के रूप्पू मुझी समाले और मैं असकी आखों में देखके कहूं यही तो है वो तू मुझे डुबाएगी अरे कहीं तू ऐसे आज कर आप खामो खा छोटी बात को इतनी लंबी करके परिशान हो रहे हैं मैं नहा बिटिया को थोड़ा बहुत जानता हूं वो सही वक्त पर सही जगह सही लड़के से टक्राएगी आप लोग प्लांस की बिल्कुल कैर नहीं करते अगर इस बार प्लांस को कुछ हो गया ना मै किसी को छोड़ूंगी नहीं कि यही तो सोचा था मैंने टक्राना गिरना फिर समलना फिर एक दुसरे की आखों में आखें डाल के देखना यही तो है वो आई लव यू यार आई लव यू ये ये क्या हो रहा है हो गया कुछ ओ गया हो गया केब तो एक बुलो झोल ने अचानक मुड़ी में अन्सेतर गर आब्र इसलिए फिर्गल लेगी उन्हीं को गर्ण लें पार में पर न ही पर rice तो आप मेरा हर काम समालते हैं आज क्या होगे आपको जेके स्टाप में हजदे आप खाड़ा खाड़ा कि अगर है यह क्या हो रहा है चल चाल चाल तो मेरे साथ चल अरे तो नहीं तू चल सबसे पहले तेरी आखे टेस्ट करवाता हो कम से कम तू सही जगा पे तो टकड़ा है चल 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 दीचा इंता ता कि कीजिए जब अन होनी कोई होई दो दिल जब प्यार करें तो रोक सके न कोई आगर दीवाना आवारा इस नाम से तुछ को पकारों में पलकों के साले में रखो या दिल में तुछ को तारों में दिल को तेरे भाजाए उस नाम से मुझे को पकार ले तू आखों के सुमेहरी गलियों से मुझे अपने गिल में उतार ले तू मेरी तमना मेरा यार है मेरी तोहबत मेरा प्यार है कैसे बताओं तुछ को भला में मुझे को तिरा इंतदार है मेरी तेरी बात है अपना तो जन्मों का साथ है मैं ने छोड़ा चारा जमाना हाथों में तेरा हाथ है दिल आ आशिक बसता ना इस नाम से तुछ को पकारों में तलकों के साए में रखो या दिल में तुछ को उतारों में मुझे अपने जिल में उतार ले तू जन्नत से आई कोई हूर है इश्क में मेरे तू तो चूर है भूले तुझे ना एक पल मेरा दिल इसमें मेरा क्या कसोर है दुनिया तेरे पेरों की धूल है मेरे जुडे में तेरा फूल है तेरे ले जाओ मुझे को मिलाओ हर दर्द मुझे को कबूल है यह दूबा जानन दिल जाना किस नाम से तुझ को पुतारू मैं अलकों के साए में रखो या दिल में तुझ को तारू मैं जो दिल खाओ तेरे बाजा ले उस लाह से मुझे को पुकार ले तुम आखाओं किस नहरी गरियों से मुझे अपने दिल भी उचार ले तुम झाल, आखाओं किस फिल गलातीि क्या छिखाओं कि प्नेताती क झाल, परे तुम आहिते पर ले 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 उसा लेएstaर ले ऑसाल आपज़ लिख बखज़ इसार बादे। खरी हाँ़ trading टाई पाउट है तो गया माफी मांगा छोड़ने से इसा तो पुलीस कहाले करना चाहिए तो दूसरा की जन्में हाट डालेगा है यह फिस आ हो गया ठीक ले चलते इसे पुलिस सेशन तु आसा कर तु जाकर स्कूटर ले कर अरेक्षा लेकरा मैं ऐसे रोक कर रखता हूं जान यहां वह और हो तो यहां नहीं बहुत से मैरे लों.. चांब हुआ कि स्वाट्ररा ने दूसाने केहां किसी और की माा इस ने रहे खिले आप से बहुत करने क्या करता है यह क्या करना क्यूंचा कुछ भी काम का म Competitive सबुख हुआ यह ले जाके डॉक्टर को दिखा देना और सुन रात को सोने से पहले गरम दूद में हल्दी मिला कर पी लेना ठीक हो जाएगा अब जाना भाग यहां से आज़ा ठीक है ठीक है बापजी कहां गया वह वह भाग गया अरे मैंने कोशिश की थी पकड़ने की मगर मुझसे ज्यादा ताकतवर था तो मैं क्या करता देखो भई अब शक्का तो कोई इलाज है नहीं अब अगर तुम्हारे दिवाव में बैठ गया है कि मैंने उसे चक्के को भगा दिया उसे छोड़ दिया तो मैं क्या कर सकता हूं मैं तो यह कह रहा था कि मर अब इस किस्से को खतम करो और चाए पीलो ठेंडी हो रही है इस तो फिर दवा इलाज के लिए आपने उसे कुछ दिया कि नहीं पचास रुप हुँँँँँँँँँँदी हो गई तुझे पता है एक आधशी के दिन मैं ये पूजा अर्चना कभी नहीं छोड़ती और वैसे पूजा वरत उपवास वैं किसके लिए रखती हूं तेरे ही लिए न मेरे लिए हां मैं तेरे लिए दुल्हन मांगने आती हूं यहां पर अरे मां मैं यहां कौनसा अपने लिए पूरी कैसे होगी तु तुके चक्रवकर चलाता ही नहीं मां बसे मैंने चक्रवकर चलाया एक लड़की से सच बात भी थोड़ी बहुत आगे बढ़ गई है बगर वह है कौन और जल्द मिलाओंगा मां बस टाइम आते ही मां मैंने फोन करना था टाइम होगे अब मैं क्या क अब ठीक एक बज़े मैं तुम्हारा नैशनल रेस्टाउंट में इंतजार करूँगी लांच साथ करेंगे नेहां अकाउंस का काफी काम बाकी है और पर कुछ मीडिंग्स भी है और फिर आजकल तुम्हारे डैरी मुझे पर कुछ ज्यादे ही नजर रखते हैं मुझे मुझे पहुचना है बस अच्छा बावत तुम्हें ऑफिस में फोन करना मैं कोई चकर चलाता हूं और अगर डैट ने हम दोनों को फोन पर बात करते वे पकड़ लिया तो तुमने तो मुझे फसाने का पूरा प्रोग्राम बना रखा है डफर तू फोन करेगी नेहा के ना जरा रही है उसकी चाल ढाल बैठना उठना साब बदल गई है एकदम से हमेशा गाने गुन गुनाती रहती है वह भी रोमेंटिक गाने मैं उसका किला हुआ चेहरा देखता हूं फिर अपनी कुंड़ी देखता हूं शनी की महादशा जो बाकी है यह सब उसी का प्रताब है मुझे तो लगता है कि उसका और विशाल का चक्कर बहुत ही आगे बढ़ गया है अरे आज कल के लड़के लड़कियों की बात ही छोड़िये और एक हमारा जमाना था कि शादी के बाद अपनी ही बीवी का हाथ पकड़ने में महिनों लग गए और आज का प्यार पकड़ ध करने तो बहरा हो जाएगा कुछ कहा आप लोग परिशान लग रहे हैं कोई सीरियस मैटर है नहीं नहीं चलो मैं आप लोगों को खुश कर देता हूं पटेल एंसन से बहुत बड़ा कॉंट्रैक्ट मिला है अब हमारे पास गुजरात में चार और डिस्ट्रीपिट उस बढ आँ जा शकते हुए अच्छा अलो ट्य बंक रहा रांग नंबर रांग नंबर रांग नंबर आप तुम जाओ आपने कबीन में जाओ अग्या है कि है हेलो हेलो हां बोल निया है किस की मा सीमा बोल रही है कि है कि अवो निहा render हुआ है हलो है हां बोल सीमा हां हां जरूर जरूर बनारस एक्सप्रेस ना हां पहुंचाओंगा पहुंचाओंगा मैं ओके पाइए अगालनाम पुरू पहुंचाओंगे जरूर बनारस एक्सप्रेस से जाना है हां जाओ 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 आप महान है ठैंक यू आप पुरुशी नहीं महाँ पुरुष है थेंक यू मेरे दिल में छुपी है ज़वानी में ज़ लग जाए ज़वानी सीनब चुपाए आहूं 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 जवानी में जलग जाए जो पानी सीन पुछताए तही आग मेरे दिल में लगी है आहूं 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 कि अहूं आहूं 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 एग में भी है झाल झाल कहुं चैन हेना तो आराम है तुझी याद करना मेरा काम है जवाँ है सुपा तो हसी शाम है मेरे भी लबों पे तेरा नाम है यहाँ है वहाँ है न जाने कहा है न यादर्द चाहत कया रा यह क्या हो गया मैं कहां खो गया मैं मुझे इन अधाओं ने मारा नई क्यास मेरे दिल में तबी है अकिली जवाने जवाने है क्या महबद दिना जिन्दगाने है क्या दिवाना नहीं तो दिवानी है क्या वफाओं के दिल कश कहानी है क्या सुनो जी पहो जी पताया जो मुझखो किसी और को ना बताना लिखा है पढ़ा है दिवानों ने मिलके जवाधर कनों का पसाना वही चाह मेरे दिल में बसी है सुभा पे जो नहीं आए जो आखों सर कही जाए जवानी मेरे ज़ लग जाए जो पानी से न भुछ उताए वही आग मेरे दिल में लगी है अहां रुखो आती हूं मैं आ रही हूं क्या हुआ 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 है अरे बताए ना कुछ बोली हुआ क्या अरे विशार बेटे ने कुछ बताएं ने क्या हुआ हुआ है अपको आप मुझे बताएं ना कुछ बोली है अब बेठ जाए आप यहीं बेठ जाएं जाए बजे सांफ लाता हां लाती हूं जाएं किया हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ जाए थिए टरेंच से मैं आ रहा था उसको नीचे या अकर काय कट गए बाभुजी आप यिपस इतनी सी बात के लिए हमने घर्वो शार पर उठा लिया काय कट गई तो क्या हुआ शेहर में इस तरह के सेकरों हाथ से रोज होते हैं पापजी जो ये खालों बाद में कट्टी हुई देखी थी क्या नहीं लोग बात कर रहे थे ट्रेन भी रुख गई थे एक तो था भी वहाँ अंधा गुप अंधेरे में जानवर तो क्या इंसान को भी कहां कुछ सूचता है बस अब इस बात को दिमाग से निकाल दो काईतरी मैं जानता हूँ मेरी वज़ा से तुम लोगों को काफी परिशानी होती है अगर मैं क्या करो मैं कोशिश करके भी दूसरे लोगों जैसा क्यों नहीं बन पाता ट्रेन में और भी लोग थे कुछ लोगों ने तो उतर कर भी देखा कई किसी के चेरे पर कोई बदलाब नहीं उस वक्त उने देखकर मुझे ऐसा लगा शरीर को टुकड़ों में देखने के बाद भी इंसान का दिल नहीं पसीचता इतना दिर्दई हो गया है इंसान कि अधिये ना साब ये लूग मलाड इस्ट आजाद पुर नगर जोपड़ पटी के रहवासी हैं और मैं सच्ची दान अंदग ने होत ली दाहनों करवारी कांदी विली मास्टर जी आपसे पहले भी एक बार मुलाकात हो चुकी है आपई की बस्ती में एक जलसे में कहिए आपके लिए क्या कर सकता हूँ राणा साब इनकी बस्ती के नजदीक लिंक रोड पर एक बस टॉप है और इस बस्तॉप के पास ये शराब खाना है बस्ती की नौकरी पेशा लड़कियों को रात को आते वक्त काफी देर हो जाती है और उन्हें शराब खाने के पास से गुजरना पड़ता है और शराब ख क्या किरें का क्षे था कि गल रात उस शराब खाने के गुंडे ने इनकी बेटी का हाथ पकड़ लिया बेटीया की बेएज़त हो रही है और वकालत आप इनकी कर रहे हैं इने क्या साम सुन गिया राना साथ यो लूब चाहते हैं कि वो शराब कना आप वहां से हटवा दीजिए उस नाके पर इन लोगों की इसत के साथ जो खिलवाड हो रहा है उसे आप बंद करवा यह बस मास्टर जी ऐसे मौमलों से निफटना शहर की पुलिस का काम है आप अपनी फरयाद पुलिस स्टेशन लेकर जाए पुलिस स्टेशन में कोई लन्ना का है और गोपाल लन्ना के सर पर आपका हाथ है उचा मत बोलिये मास्टर जी यह जस्पाल राना की डियोड़ी है इस डियोड़ी के पास से गुजरने वालों की धड़कने कुछ बल के लिए शांत हो जाती है रहते आप गांदी विली में हैं और समस्या मलाड के लोगों की लेकर आए ने नहें क्या आप इनके आपके होसले की तो दाद देनी पड़ेगी यह जानते हुए भी के गुपाल अन्ना मेरा आदमी है आपने उसके खिलाफ बारा आदमी लागर मेरी डियोड़ी पर खड़े कर दिये ख़ानासाभ आज बारां खड़े है कल तोसों खड़े हुँगे दोहजार खड़े हुगे अब जात्तियों की शिकार लोग घरों में दुबक कर बैठे नहीं रहेंगे इंसाफ के लिए आवास उठाने का होसला जाग गया उनमें आप जरा मुड़कर देखिए आपके सिपाईयों ने तो मैदान छोड़ दिया इस उम्र में इतना जोश अच्छा नहीं मास्टर जी जहर के लोगों की मुश्किले तक्ये की नीचे रखकर सो गए तो नीन नहीं आएगी बुड़ापे में भरपूर नीन सोना जहत के लिए अच्छा होता है पंटेशवर जी ये मास्टर के साथ जो लोग आये थे इनके नाम पता करो जी और ये काला चौक वाली जमीन के बारे में अखबारों में बहुत उल्टा सुल्टा लिखा जा रहा है इन अखबारों से जोड़े पत्रकारों को मेरे ऑफिस में बलाओ मैं उनसे बात करना चाहता हूँ जी और ये सूरत क्या लटकाय हुए हो तुम क्या परेशानी है तुमारी मेरी परेशानी है चिठ्थी है जी धौल पूर्शे आई है जी बड़े भाईया की है जी क्या है राना साब कभी कभी छोटा होना भी कितना नुक्सान्दे हो सकता है इसका पता तब चलता है जब कोई बड़ा अपने बड़े होने का नाजास फायदा उठा रहा हो अब देखिए जी बड़े भाईया ने तो चि क्या जवाब लिखो यह क्या जी जी लगा रखी है तुमने इस चिठी को फिलाल अपनी जेब में रखो कि अध्यूमें मत किरा करो मेरे अपना काम ठीक सा किया करो मंगल मुझे तुम्हारे इलाके से इस महीने के आखिर तक पचास लाक रुपए की वसूली चाहिए इलेक्शन के लिए दो क्रोड रुपया चंदा देने की हामी भरी है मैंने इसके लिए अगर एक दो को निप्टाना भी पड़े तो चुखना मत जी जाकिर और शंकर की कल रहाई है उन्हें भी अपने साथ लगा जो जी राना साब फोन है जी तुम्हारी वकील से बात नहीं होई क्या यह कोर्ट में से एक कागस निकालने के लिए इतना वक्त क्यों लग रहा है काली ना चौक की यह जमीन हमारे हाँ से नहीं जानी चाहिए बंटेश्वर पूरे बीस क्रोड रुपे का खेल है यह साथ तारीकों कोड का फैसला हो जाएगा जी वह जमीन आप ही की है जी लेकिन राना साब मेरी यह जो धाई भी के जमीन की बात है उसका मैं क्या जवाब वंटेश्वर मेरे पिता जी तीन दिन से गायब है पुलिस में भी रिपोर्ट लिख वाई मगर कोई फाइदा नहीं तुम्हारे पिता जी का नाम क्या है जगदीश रस्तोगी कालबदे में हमारी दागीने की दुकान है बुद्वार की रात को मेरे पिता जी दुकान और पुलिस स्टेशन में भी हमारी कोई नहीं सुनता अगर आप कमिशनर साब से बात करके क्यों हो वे कामले साब ये क्या हो रहा है इस शहर में चक्दीश रस्तोगी को तलाशने के लिए क्या कर रहे है तुमारी पुलिस ये मामला मेरी नॉलेज में नहीं है राना साब मेरे खायल से ये केस जोन त्री के किसी आफिसर के पास होगा मैं आज ही फाइल मंगा के देख लेता हूँ आपके फाइल देखने से इनकी तसलिए नहीं होगी आदमी को तलाशिये जरा सोचिए उस घर की क्या हालत होगी जिसका मालिक तिन दिन से घर नहीं पहुंचा मैं अभी देखता हूँ ओके तुम घर जाओ अब वेसीपी साब खुद इस केस को देखेंगे तुमारे पिता जी जहां भी होंगे पुलिस उने जरूर ढूम निकालेगी जी शुक्रिये राना साब प्राब्लम काफी बढ़ गई है आप इसके बाब को छोड़ दे तो अच्छा होगा अब तो मीडिया वालों ने भी ये किस्सा उच्छाना शुरू कर दिया है कल आप को भी प्राब्लम हो सकती है राना साब रस्तोगी की लाश मिलने के बाद सब ठंडा हो जाएगा मौत के बाद उसकी खुली आखे देखकर शहर के लोगों के मूँ खुद बखुद बंद हो जाएंगे नहीं राना साब मेरे खाल से इस वक रस्तोगी को मरना आपके लिए रस्तोगी को मरना तो पड़ेगा ही पैसे की बहुत कर्मी हो गई है उसमें वो अपनी चातवालों मेरे खिलाफ सहर भर रहा था पंडेश्वर हाजी नागेश को फोन लगाओ जी रस्तोगी मेरे डैर नहीं चाहता के तू जिन्दा रहे कहां जा रही हो बेटी कॉलेज डैड कॉलेज मैं देख रहा हूं कि आज कल पढ़ाई लिखाए में तुम्हारी दिल्चस्पी कुछ ज्यादे ही बढ़ती जा रही है लेकिन बेटी आज संडे है संडे डैड अज स्पेशल क्लास है स्पेशल क्लास और इस स्पेशल क्लास के स्पेशल टीचर है विशाल अगनी होतरी और सब्जेक्स हैं प्यार रोमांस मौज मस्ती हैन् आप मुझे गलत समझ नहीं समझ रहा हूं तुम्हारी और विशाल की प्रेम कहानी जी सरफतार से बढ़ रही सब जानता हूं मैं लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो मैं मेरी कंपनी के मुलाजिम को अपना दामाद नहीं बनाऊंगा तू कुछ जानती है तू कुछ नहीं जा पचास गाओं की पट्टेदारी थी दो हाती और पांस सो घोड़े हमेशा साथ में चला करते थे और यह देख यह तेरे दादा रगुपती राओ पट्टेदारी और रियासर्थ छीन जाने के बाद इनके पास क्या बचा दो हाती और कुछ घोड़े उन्हें सरकस वालों को पेच कर दिन रात की रोठी पानी का इंतजाम करना पड़ा और ये देख ये तेरा बाप खड़ा है तेरे सामने कुछ नहीं था मेरे पास जब मैं इस शहर में आया बड़ी महनत की कुली गीरी की तब मैं कुली से सेट बन पाया हूँ मैंने छाथा कि कोई चुच्चा सा ल पुजा रहा है के साथ इतने पी क्यों दिखा रहे हो ठीक कर रहा हूं यह मुझे झाहरं बहुत पहले करने जुदे लग दिया है अरे लाड़ प्यार ने जिसे बिगाड़ा है वो तो गाड़ी लेकर हो गई है आहापने निहा बेटिया की जगा गांता ना को इसको कमरे में बनकर दिया है क्या कह रहे हो तुम अरे हाथ कंगन को आर्सी क्या और पड़े लिखे को फार्सी क्या खुदी खोल कर देख लीजिये ना कि भारा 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 यह क्या नोट अंगी करिया मेरे साथ मैं तुम्हारा हाथ पकड़ के घषीड के उपर आ रहा हूं तुम बोलने से अगो वाया मैं कैसे बोलती है तीन साल में पहली पार मेरा हाथ पकड़ा तुम कि तीन साल में पहली बार अरे गिरी बाबू यह तुमको क्या हो रहा है अरे घिरी बाबू नेहा की शाधी के साथ साथ आपकी शादी का भी महुरत निकलवा दूँ वदरी याद रख मैं निया को छोड़ूंगा नहीं अरे आपकुछ नहीं हो सकता है वो दोनों तो नाच रहे होंगे, गा रहे होंगे, इरक रहे होंगे, हे हे! तक, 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 तक प्रैचू आओ तेरे पास चीरा ठक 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 बोले मस्ते चाए हले हले प्रैचू सोचू तेरी बात चीरा ठक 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 बोले तूने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होश गवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला तूने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होश गवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला मेंने बीता अपने आपको तिरा सार समाला देखा जो किजो कोटों देदियों इस जोबन दाप दाला पात के प्यार भरी सौधात जीरा ठक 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 बोले उस या माल दूखी वात जीरा ठक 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 बोले मैं जो आखे पंद करूँ मेरे सपनों में कुँ आए सपनों में आके मुझे को कैसे कैसे तड़ पाए हॉ मैं जो आखे पंद करूँ मेरे सपनों में कुँ आए सपनों में आके मुझे को कैसे कैसे तड़ पाए जीने ना देखी मुझे को मेरी जान तेरी एंगराई अपों सही न चाए मुझे से एक बल के जुदाई कर्ण बतलूरी सारी रात जिया रात तक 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 पुलने जो पुलने जो जो जाती है मुझे कितना वक्त हो गया है खाना कब से लगा कर बैठी हूं चलो चलो बैठो पहले खाना खालो कि अरे क्या हुआ है हुआ कि आप कुछ बुरिया ना अज बहुत बड़ा अनर्थ मैंने अपनी आखों से देखा है कैतरी है हैवानियत का नंगा नाच मेरी आँखों के सामने चल रहा था और मैं फटीवी आँखों से वो सब देख रहा था एक तमाशा मोट भीचे हुए थे मेरे गिगगी बंद गई थी मेरी क्यों ऐसा क्या देखा आपने पीचों बीच एक खुली सड़क पर कुछ गुंडे एक लड़की को पुलिस जीप में ले जा रहे थे और मैंने देखा उन गुंडों में जैस्पाल राना का लड़का नागिश भी थ एक समाज सिवक का धिंडोरा पीटने वाला जैस्पाल राना आज इतनी बड़ी पावर बन बैठा है कि उसका बेटा सारे आम सड़क पर इतना घिनोना अपरात करता है और पुलिस भी उसके साथ मिली हुई साथ साल का ये बुड़ा इसने अपनी आखों के सामने गुलामी की गाली स्याही को मिठते हुए देखा है इस हाथ से को बेबस और लाचार की तरह देख रहा था वी कि मैं मैं पोलिस आकर रिपोर्ट करूँ लेकिन बात में खयाला कि पोलिस भी दो इस घिनो ने अपरात में उनके साथ मिली वी अंहीं किसी से कुछ ठीने की जुरूरत नहीं है और आपने कुछ नहीं देखा का इ electrory अब आज मेरी बात माननी जी मैंने आच तक किसी लेकिन इस बात को दबाना ही है हमें नहीं उलजना ऐसे लोगों के साथ आपको मेरी सोगन आपने कुछ नहीं देखा बस ये दिख सालुके की लड़की की खबर अकबार में छपी है पुलिस अपनी कारवाई कर रही है अरे क्या कर सकती है पुलिस जिन गुंडों के इतने बड़े होसले कि एक लड़की को उठा कर उसकी इज़त दूपकर उसे मार कर गाड़ी के नीचे डाल दें ये काम कोई छोट अब भूल गया अच्छा अभी तो आप घर जाईए माने बलाएं आपको अज़ी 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 आज़ी चल बेटा जल्दी से पैर चूँ मास्टर जी के आशिरवाद लेन का खुश्रों आज सिसका इंत्यान है आशिरवाद तो माबाप का ही सब कुछ होता है जीते रहो आपकी ही क्रिपा से इसकी पढ़ाई चल रही आप कोशिश ना करते तो मुझे नौकरी भी ना मिलती अच्छा हुआ आपके दर्शन हो गए अब यह जरूर पास हो जाएगा अच्छा चलता हूं आप सब जानते हैं कि श्री राना जन का लियान के लिए कई बड़े काम कर चुके हैं आज भी समाज और देश के हित में इनके प्रियास जारी है बिगरते हुए हालात गुंडों का आतंक दहशत और डर में जीने वाला एक आम आदमी ऐसी ही कुछ तस्वीर है इस शेहर की यहां पुलिस और प्रशासन के साथ जुड़े हुए कुछ लोग मौजूद हैं लेकिन मुझे ये कहते हुए जरा भी संकोच नहीं हो रहा है कि इस शेहर की हालत दिन बदिन बत्तर होती जा रही है इस शेहर में हर इनसान अपने घर रोजी रोटी की जगा सड़क कहीं पर भी अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है गुंडा गर्दी का तो ये आलम है कि वो कहीं भी किसी भी जगा खुले आम अपना खेल खेल रहे हैं अब गुंडे किसी को धमका कर रकम वसूल नहीं करते मार कर उन से छीन लेते हैं शेहर से गुंडा ताक्तों को मिटाने के लिए पुरिस के हर नौजवान को आज कमर कस्नि होगी तालियां मत बजाईए मत बजाईए तालियां मत बजाईए आशे लोगों की बाते सुनकर तालियां मत बजाईए आंके खोलिए आंके खोलिए और समझिए छोड़ो मुझे पबलिक का आदमी उपबलिक पीटी है ना ये छोड़ो अरे सुनो छोड़ दो ये नहीं आईए मास क्योंकि माइन पुतलों की भीड से अलग हूँ यह जो रखे हुए आपने यहां पर राना साब शहर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं मास्टर जी माइक पर बात कीजिए राना साब यहां मंच पर खड़े होकर शहर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं पुलिस को मश्वरा दे रहे हैं कि गुंडा टाक्तों को काबू में कैसे रखा जा सके यहां उचाई पर खड़े होकर एक समाज सेवी का मखोटा ओड़कर वहवाई लूट रहे हैं अरे किन गुंडों को मिठाने की बात कर रहे हैं राना साब जहाट के सबसे बड़े गुंडे तो आप यह देखिए यह देखिए और बाकी के गुंडों को अपनी छत्रचा में ले रखा है और पुलिस देभी उन गुंडों को और आपको खुली छूट दे रखी है आपकी तागत और आपकी पहुंच के आगे घुटने टेक दिये पुलिस से भाई पुलिस की जुबान पर हमेशा एक ही शिकायत होती है कि शहर का कोई आदमी किसी गुंडे के खिलाफ किसी पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज नहीं करता किसी कतल या लूट मार का कोई चश्मदीद गवा नहीं होता तो आज आप सब के सामने मैं पुलिस को एक चश्मदीद गवा दे रहा हूं कर रात माहिम स्टेशन के पास रेलवे ट्रैक पर पुलिस ने एक लड़की की लाश परामत की लड़की का नाम था भारती सालू के उस लड़की को कुछ गुंडे वरली नाके से उठा कर लाए थे और उन गुंडों में राना साब का बेठा नागेश भी था मैंने खुद अपनी आखों से नागेश को उस लड़की को उठाटे देखा था तो मैं उस घटना का चश्मिदित गवाह हूं अब बताइए पुलिस बढ़ाएगी इस कारवाई को आगे बोलिए कमिश्टे साथ बोलिए जवाब दीजे अरे आपका जवाब देंगे आपक इक झोपर पट्टी की लड़की उठा ली अरे कुछ तो स्टेंडर की बात किया करो अचैटू थीक हे तुम जैसे लड़कों से यह सब हो जाता है यह भी ठीक है कि तुमने उसे महाड डाला लेकिन यह ठीक नहीं हुआ कि उसकी लाश मिली रेल की पट्रड़ी पर डालने के बजाए उसे किसी गटर में नी फैंक सकते थे इडियट ठीक है जो कुछ हुआ उसे बूल जाओ मैंने कामरे से बात कर ली है वो सब कुछ संभाल लेगा आएंदा के लिए जरा ख्याल रखा करो पंडेश्वर जी वो प्लॉट का काम ठीक से चल रहा है ना कौन से प्लॉट का जी अरे वही राना कॉंप्लेक्स वाला वो वह बिल्कुल ठीक चल रहा है कल कमिशनर साब के साथ मीटिंग के बाद मेरी कौन कौन सी अपॉइंट्मेंट्मेंट्स हैं कल सुबह 11 बजे आपको गाधी बेमुरियल स्कूल जाना है जी वो स्वत्तरता दीवस के जलसे में मिठाई खाने से जो बच्चे मर गए थे ना उन्हें बधाई देनी है जी और वो मेरी धाई भीगा जमीन के बारे में पूछा इसे अपनी जय में रखो दाइत्री विशाल अधा देखो देखो अरे घूर क्यों रहे हो अब मैं 740 उपे पेंशन पाने वाला मामूली अध्यापक नहीं और भी कुछ हूं कौन कहता है कि सच्चाई के साथ देने वाले ल मैंने कुछ गलत किया और कुछ करने से पहले एक बार मुझसे बात कर लेते म responsabil料 करना पडैगा और पुलिस को जख्त मालकर नागे इसको गिरिफ्तार करना पड़ेगा बाबजी अब समझ नहीं रहे हैं तुम मुझे क्या समझाओगे तुम इतना बड़ा हो गया कि मुझे समझाने लगा तुम समझाओ इसे मिशाल जो होना था वो तो हो गया अब इसे समालना कैसे है वो सोचो कम इसकम तुम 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 मेरी फिकर छोड़ो जो होगा देखा जाएगा मैं उन परेशाने से खुद लड़ लूगा जिनकी शुरात मैंने की है उसे अंजाम तक पहुचाना मेरा काम है बस मेरा कि मुझे समझाने चले उस दिन देखना जब पबलीक सडकों पर उतर आएगी हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आज वो मांसर अकेला नहीं है उसके साथ 50,000 लोगार उतर आये हैं सडकों पर जुलूस निकल रहा है पुलीश दिपार्टमेंट के नाम का जुलूस निकल रहा है तो सुडेंट से भी तोड़ फोड़ शुड़ू कर दिये कल उन लोगों ने पुलीस की भी कुछ गाड़िया चला दी पता है आपको अगर इसी तरह से चलता रहा तो मेरी तो नौकरी गए हाथ से कामले साहब आप उससे चाहते क्या है देखे राना साहब इस बात पर मैंने बहुत सोचा है अगर हालात इसी तरह से बिगड़ते रहे तो मेरे साथ साथ आपको भी काफी नुकसान होगा इस साहल आपको रोकने का सिर्फ एक ही रास्ता है मुझे मुझे नागेश को गिरफतार करना होगा कामले राना साहब आप एरी बात तो सुनिए नागेश पुलीस की हरासत में ज्यादा दिन नहीं रहेगा इत्मिनान रखिए देखिए नागेश का केज़ तो प्रदान साह भी लड़ेंगे न और कोट में नागेश पर लगी चार्शीर को तोड़ने में किताब वक्त लगेगा मुझे मैं खुद कोट में नागेश के खिलाफ कोई भी सबूत या कोई भी गवा खड़ा नहीं होने दूँगा भरोसा रखिये मुझे पर लेकिन ये सब मैं तब कर पाऊँगा जब मैं कुरसी पे रहूँगा राना साथ मतलब ये के नागेश को पुलिस कुत्ते की तरह खसीटी हुई पुलिस स्टेशन ले जाएगी और कल की अख़बारों में हेड लाइन्स होंगी समाज सेवी जस्पाल राना का बेटा बलादकार के चुर्म में गिरिफतार ठीक है मैं कोट में पैरवी के लिए परधान को खड़ा भी कर दूँगा और नागेश छूट भी जाएगा अगर इस पूरी महाँ भारत के बास वो रामाएन जो मैंने रची है उसका क्या होगा 25 साल की मेहनत के बाद मैंने जो अपने नाम की एक पहचान बनाई है उसका क्या होगा एक लास्ता है काबले पराम हो बड़ी जवानी चरिये तेरे अंदर यह क्या करने आप इसके नाम पर दभावे दू इतना बड़ा पाप पर जो तुझे शरम नहीं आई अज़ा कामले मैं तुझे जंदा नहीं छोड़ूँगा निकल जाए यहां के इतना बड़ा पाप तुझे प्या कैसे तुझे का समदा नहीं तुझे पचारेगा अरे हां अरत का करजा देवी के समान होता है आप जाए उसे और तुने उसे पाजारू समझ लिया तुझे करण दूब के पट्टे गबूद इतना प्याम नहीं दे अरे सब और सब तुझे आप दोगों के विश्चे तेरे जैसे मुझरिम को तो कानून के हवाले मैं करूंगा इस पेक्टर साथ यह रहा अपना अपरादी बलातकार जैसा खिनोना चुर्म किया है इसे इसके साथ वही सुलूक कीजे जो एक अपरादी के साथ किया जाता है भूल जाएए जस्पाल राणा का बेटा है यह मेरा बेटा होई नहीं सकता है राना साथ लोगता अपनी पॉजीशन के प्रभाव से अपने सगे संबन्द्यों की हिपाज़त करते हैं मगर आपने तो अपने बेटे को कानूं के हवाले कर दिया जरूरी था ऐसा करना अपने स अच्छे नागरिक के तरह अपना फर्ज निभाया है मेरे बेटे नागिश के उपर उंगली उठी के वो गुनेगार है तो मैंने उसे खुद पखुद पुलिस के हवाले कर दिया मैं तो चाहता हूँ कि ये मिसाल बने उन लड़कों के लिए जो अपने बापों की पूजिशन की वज़ा से कोई भी गुना आसानी से कर बैठते हैं और बड़ा काम मैंने नहीं बड़ा काम तो किया है मास्टर सच्चे दनंद अगने होतरी ने जिसने निडर होकर इस गुना के खिलाफ अपने आवाज उठाई मेरी फोटो मत लीजिए प्लीज मेरी फोटो मत लीजिए अगर आपको फोटो लेनी है तो मास्टर जी की फोटो लीजी और अपने अख़बारों में च्छाबिए सचाई पसंद इस मास्टर की तस्वीर घर घर पहुंचनी चाहिए दाना साब नागेश को पुलिस के हावाले करने के बाद आपके मन में कहीं मैंने जो कुछ किया है अपनी इमानदारी से किया है और अब मैं चाहता हूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट भी अपना काम पूरी इमानदारी से करें पास्तुजी घर पर हैं? आप लोग? आप लोग इतनी रात को इस तरह रात को आकर आपको तकलीफ तो दी पर क्या करें? ड्यूटी ऐसी है अरे आप खड़े क्यों है? बैठी है बैठी है बैठी है बैठी है बैठी ना बास्तुजी उस लड़की के केस में कानुनी कार्य वही अब शुरू हो गई है मैं देख रहा हूँ वो केस आपने जो स्टेट्मेंट दिया था उसी के बिना पर पुलीस आप कोर्ट में केस फाइल करेगी आपके सिगनेचर की जरूरत है जी बता ये खाँ साइन करना है एक बार फिर सोच लीजे मास्तुजी ये केस बलातकार और हत्या का है आपके साइन करने का मतलब है आपका नाम इस केस के चश्मदीद गवा के रूप में दर्च हो जाना हो सकता है हदालत की कारवाई वहां तक पहुँचे कि नागेश को सजा हो जाए लेकिन ये सब इतना असन नहीं होगा क्योंकि नागेश जस्पाल राना का बेटा है जिसके हाथ में पावर है और जिसकी पाँच बहुत बड़ी है और मास्टर जी मैंने ता इसे कई केसिस देखे हैं जिसमें गवाहों की परेशानिया इतनी बढ़ जाती हैं कि एक स्टेज़ पर आकर वो अपना हाथ वापस खीचना चाहते हैं और पुलिस की मजबूरी होती है उनको पकड़ कर रखने की मैं तो सिर्फ अपना तजूरबा बयान कर रहा हूं एक मिनट आप अपना तजूरबा बयान कर रहे हैं मुझे डरा रहे हैं मैंने जो सच देखा वही बोला है और जो बोला उसी पर अठल हूँ पताए कहा साइन करना है पताए नहीं रुक जाए आप साइन मत कीजिए पता नहीं मेरा मन कहता है हम बहुत बड़ी परिशाने में फच जाएंगे फटल नीचे कर यहां के एंड कोटर के लिए आया क्या गोली चल गए तो आदमी मर जाएगा इडियाट बाफ कीजिए फ्लीज नहीं आप मैंन बहुत घबरा रहा है दरने की कोई बात नहीं है हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता दरना उन्हें चाहिए जन्हें दोने गुना किया है में समझते हुं आपकी बात प्लीज साइन मत किजिए विशाल भी घर पर नहीं है अब भी आपकी बात है मां हां बिटा ये लोग तेरी पभूजी का बेयान नहीं है तो सब्सक्राइब मेरा मंन बहुत गब आप गबरा रहा है अरे यह क्या रोकेगा मुझे मैं अपने रास् लोगों के दिलों में इस नाम हिम्सक्राइए पर इस थिति कैसी वह और पती की पूरी को यदिकार नहीं , जबसे चस चाहिक है तुम तोनों चाहते हो कि मैंने कुछ कुछ थाकद वर घृण्टों में भूटल के जाल अरे निशाल तु यहाँ मा ये मा तु जल्दबाजी मत करना अगर पसंद नहीं आई तो अगले सवार दूसरी नहीं नहीं यही तो है वो ऐसे ही सोचीती मैंने वेटा क्या नाम है तुम्हारा नहाँ जोर से बॉल यहाँ बिल्कुल सही है जो एक बार देखें नहारता है रह जाए अब यह कहेगा तभी तो पैरशुएगी क्या जीती रहे जीती रहे कि रहे लegएօधल रहे क्य सक्झाश है वकली देषित कि अचाम क्ते眉 पार दुम danced कि अच्को नंवां कि फूबल यहीं यहीं यह ज trademark जो हैर्सरी वतना दूब ऑ training देखो जी देखो दिल मेरा धड़के देखो जी देखो देखो जी देखो कैसे अकर्के मत को सताए नैल लड़ाये छेरे मुझे से दिखते कंजाबी मुंडा मारे चलिके कंजाबी मुंडा मारे चलिके इसाच मेरी अजाबे क्यों ऐसे मरता मेरे लिए क्या आहे है भरता काल गुलाबी जाल शराबी देखों इसे तो अखबे पंजाबी मुंडा मारे चलिके पंजाबी मुंडा मारे चलिके इसाच ऑचलिके इसाच पंजाबी हाथ लगाना दिल पर एचानी नादा समझना रहो सयानी में जिके जैसी हुदी ये बोले ऐसे चले जैसे अपना किन डोले पाप बड़ा है पीछे पड़ा है पाने गतने सब ले मंजाबी लुणा मारे जटके देखो जी देखो दिल मेरा धड़के शोलासा कोई सासों में भड़के देखो जी देखो कैसे या कड़के पात करे मेरी पाहे पकड़के नील चुराए हो शुडाए छेरे मुझे के पंजाबी कुड़ी मारे जटके पंजाबी मुणा मारे जटके पंजाबी कुड़ी मारे जटके पंजाबी मुणा मारे जटके पंजाबी तक नहीं आया जाए वह आता ही होगा लो थोड़ा सपानी नहीं ठीक है मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं बिल्कुल ठीक हूँ दब्राओ नहीं मिशाल आते ही पुल स्टेशन जाए अरे मगर खानी के थाली के आगी से ले गया उन्हें पूरे देड़ दिन के भूग के बाद तो रूटी तोड रहे थे वह मैं मैं अखुदी जाती हूँ पुली स्टेशन मैं ही जाओगी तुम जाओगी बेचे वह देड़ दिन से भूखे उन्होंने गभाई क्या देदी अपनी जानी बस मुसीवत में डाली है तो फिकर मत कर मां मैं पापजी को भी लेकर आता हूं अच्छा जल्दी जा जल्दी जा मास्टर अभी तो ये कोट की पहली टारी की टैयारी चल रही है कानून में एक बात को कई बार बोलना पड़ता है और कई बार लिखना पड़ता है क्या लिखना पड़ता है मैंने तो कहा है कि पुलिस जब जहां मेरी मौजूद्गी चाहेगी मैं पहुंच जाओंगा तो मेरी मेरी बात को घुमा फिर आकर क्यों लिखा जा रहा है इंस्पेक्टर मास्टर ये हमने सब तुमारे हक के लिए रखा है हो सकता है किसी टारिक तुम बिमार पर जाओ तुमारी शेहत अच्छी ना रहे तो आप मुझसे अमदर्दी मज़ता ये अपनी कारवाई पर ध् अब ये कोड के फैसले तक चलेगा और ये नाटक नहीं है कानून का कामकाज है इंस्पेक्टर में आप ठीक कह रहे हैं मैं समझता हूं आपकी बात को अरे ये सब टांग डालने के पहले समझना चाहिए था ना अरे ये तो बुढ़्धा है इसका दिमाग वरोबर नहीं है इस्पेक्टर उची आवाज में बात नहीं करने का इधर तुम ही से तुझे बात करने की क्या ये तरीका बुजर्ग से बात करने का क्या कर लेगा तु अंदर कर देगा मुझे बाबुजी ठेक चाहिए अब ये कारवाई में आगे बढ़ाऊगा बहुत नशाल है तुझे क्यों कि मुझे इस पर हाथ उठाना पड़ा या इतरी वहाँ पुलिस वालों से हाथा पाई पर उतर आया था तो क्या घलत कर रहा था मैं वो लोग आपसे सब्रदस्की पेपर पर साइन करवा रहे थे आप खाना काने के लिए बैठे थे और आपको उठाकर लेगे लेकिन अब पुली स्टेशन में तुम्हारा वो तरीका गलत था मेरा तरीका वहां आपका अपमान हुरा था जो मुझसे देखा नहीं गया अगर आज तुम्हें वहां कुछ हो जाता उसके बाद क्या होता एक पुली स्टेशन में पुली साफिजर बर हाथ उत्खाने का बतलम किन तकलीफों में आपका परिवार आ सकता है सोचा था आपने विशाल चुप कहा है और जाए यहां से करतरी कि आज मैं जान गया विशाल अब मेरे कंधों से उपर हो गया है नागेश नागेश बेटे बेटा मत बोलिये मुझे मर चुका है आपका बेटा आपने पहिचान को जिन्दा रखने के लिए मार दिया है उससे बगवास बंद कर मैंने कुछ गलत नहीं किया है अगर मैं ऐसा नहीं करता तो तुझे बचाने के लिए आज मेरी ये पोजीशन ही न रहती पोजीशन है तो सब कुछ है अब मैं कोई भी गेम खेर सकता हूं तू लॉक अप में बहुत दिन तक नहीं रहेगा पर्धान को तो तू जानता ही है वो कभी कोई केस नहीं हरा आज वो अमरीका से वापस आ रहा है पर्धान साब इस केस को जरा अप अलग नजरिये से देखिए दो तीन तारीखों में ही इसका फैसला हमारे हक्त में हो जाना चाहिए मेरा बेटा नागेश सलाखों के पीछे चितनी राते रहेगा उतना ही भारी पड़ेगा सब को तुम कौन सी अपील कब करते हो और किस तारीख को तुमारे हाथ क्या लगता है यह सब हिसाब के दाब तुम्हारा है राना साहब नागेश के लिए मैं कमपरेशान नहीं हूं वो मेरे बेटी जैसा ही है फिर यह केस तुमें चुटकियों में निप्ता दूगा वैसे तो इस शहर में लोग देखते नहीं हैं और देखते भी हैं तो बोलते नहीं हैं यह पहला प्राणी है जो देखता भी है और बोलता भी है कामरे साहब मैं जैसे जैसे कहता हूं वैसे आप करते जाये मास्ट सच्चिदानंद अगनी होतरी सीधा है सच्चा है इमानदार है और खास बात यह है कि वो दिल से काम लेता है हम और जो दिल से काम लेता है उसके दिमाग पर चोड़ करने चाहिए को ली क्यों चलाई को ली मैंने नहीं चलाई को ली नहीं चलाई तु कबूतर कैसे उड़े मुझे का बता कैसे उड़े कि देखिए अब आप अपना ख्याल रखेगा कि देखो विशाल कि तुम्हारी मा की कंडिशन देखने के बाद ऐसा लगता है कि अब इन्हें रेगुलर ट्रीट्मेंट की जरूरत है और बाकी डिटेल्स तो रिपोर्ट आने के बाद पता चलेंगे यह दोवाईयां ने र मास्टर जी प्रसाद लीजिए कि अब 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 एक दवाई नहीं है इनकी 140 रुपे हुए अब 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 अरे क्या मास्टर तुम समस्ता क्यों नहीं कानुन का काम तो कानूनी तरीकी से होगा ना मैं सब समझता हूं पढ़ा लिखा हूं लेकिन जिस तरह से आप मीजे परेशान कर रहे हैं न वह हो रिलाक्स काम को करने के लिए हिम्मत चाहें लेकिन हिम्मत करने से पहले आपने अच्छी तड़ा सोच लिया था ना अरे आप लोग क्या करने हुआ यह आपको घर चुड़ ले इस तरह पीछो दरवाजे से इस तरह चोरी चोरी क्यों ले जा रहा है पाइक आपने सब्वाइक कर एक तो चलताल रहे है रहेंक का शरआ पी रकिया मास्तर जी नहीं कि अब हुआ हो चैनेक तुम्स अ काई व्लटी जा रहे हुआ देख एक्वशन भी डिए काई सीधी तो मुझे यही उता दो मैं आपने यहां से चला जाओ अरे नहीं नहीं मास्टर जी हमारी डूटी लगी है आपको घर छोड़ने की लेजिए मास्टर जी आपका घर आ गया आप खामका चिंता कर रहे थे आए उतरिये आपका घर आ गया घर की परशानी देखकर मा की तबियत पिखड़ती जा रही है पापजी के बारे में सोचता हूं खलत तो वह भी नहीं है अन्या पुलीसर कानून में ऐसे लोग हैं ही कहां जो सच का साथ हैं अगर बाबुजी का विश्वास अगर तुम बाबुजी को समझाओगे तो वह समझ जाएंगे इंसानियत के नाते जो उन्होंने किया सो किया अब कुनेगार कौन है और उसे क्या सजा मिलनी चाहिए ये तैख करने के लिए बैठे हुए हैं लोग ये उनका काम है अगर हर आदमी अपना काम ठीक से करता तो आज ये नौबत ही नहीं आती एक आदमी जो सचाय के लिए लड़ रहा है वो खुद परिशानी उसे चकड़ा हुआ है कि बहुत सवाल उटते हैं बहुत एक तरफ मां का परिशान चहरा पता नहीं आगे जाकर बाबुजी की लड़ाए क्या मोड़ लेगी मालोड नागेश राना पर लगी चार्शीट पर अपनी दलीले रखने से पहले मैं इस केस के बुनियाद पर रोशनी डालना चाहता हूँ मालोड एक सामाजिक संसाज शहर में बढ़ते हुए क्राइम के विशेपर चर्चा करने के लिए क्रास मैदान पर एक मिटिंग और्गनाईज करती है जिसमें पुलिस के बड़े-बड़े आफिसर्स, समाज सेवी और काफी तादाद में प्रेस के लोग भी मौजूद है उसी मिटिंग में चीफ गेश की हैसे से जस्पाल राना भी वहां मौजूद है उस मिटिंग के दोरान जस्पाल राना मंच पर खड़े होकर कुछ बोल रहे हैं तभी वहां फिल्म नायक की तरह एक आदमी आता है और जस्पाल राना पर उंगली उठाता है शहर में बढ़ते होई क्राइम के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराता है यहां तक के मंच पर खड़े होकर जस्पाल राना के बेटे नागेश पर बलातकार और हत्या का आरोप लगाता है उसका कहना यह है कि उसने नागेश और उसके साथियों को एक लड़की को उठाते होए देखा है मंच पर यह जबर्दस्ट ड्रामा किया मास्टर सचीदानंद अगनी होत्री ने लेकिन सबसे पहले अदालत के लिए साफ होना बाकी है कि इस तरह की कोई घटना हुई भी है या नहीं मिलोड वरली नाके पे तीन बती अलाके में रात को ग्यारा बजे जहां सेकड़ो लोग आ जा रहे हैं नाके के बाईं तरफ चित्रा सिनिमा का टेक्सिस एंड डाईं तरफ हॉस्पिटल के सामने खुली हुई दुकाने ऐसे माहौल में कुछ गुंडेक लड़की को जबरन उठाकर पुलीस जीप में डालते हैं उस लड़की की चीख बुकार वहां मौजुद लोगों में से किसी की कानों तक नहीं पहुँची सिर्फ मास्टर जी ने नजारा बखु भी देखा लेकिन अपने किसी नजदी के पुलीस टेशन में जाकर इन्होंने कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं की शायद उस वक्त इनकी परेशानी ये रही होगी कि इन्होंने पुलीस को नागिश की मदद करते वे देखा है मास्टर जी ने उस वक्त पूरे होशो अबास में पूरी समझ के साथ काम लिया एक आम आदमी की तरह उन्होंने भी अपने आपको इस मामले से दूर रखना ये बहतर समझा लगिन अगले ही दिन क्राउस मैदान में इनका दूसरा रूप सामने आया जो शक्स ये घटना देखने के बाद डर कर पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ने वाले अपने कदम रोक लिता है वही शक्स हजारों लोगों की भीड में खड़े होकर जस्पाल राना के हाथ से माइक चीन लेता है माइक मैंने चीना नहीं था खुछ जस्पाल राना ने मुझे दिया था और ये घटना तीन बती नाके से कुछ दूरी पर हुई थी जट साब जितरा सिनिमा की बाई तरफ वल्ली विलेज को जब सड़क जाती है उसके पास कुछ रेल वेज की पुरानी बिलिडिंस है उनी बिलिंग से उस लड़की को बाहर लाया गया था जिंदगी महालागि कुछ भी रहे हो मैंने कभी जूट का पारा नहीं लिया कि मिलोड मैं मास्टर जी से कुछ सवाल पूछने के इजाज़त चाहता हूं इजाज़त है कि मास्टर जी बतौर अध्यापक आपने एक स्कूल में कितने साल निकाले पूर्निमा देवी विद्याले में करीब 11 साल था इससे पहले भी आप किस स्कूल पे थे अहाँ सरकारी स्कूल में चार साल क्यों में आप सिर्फ था जोड़ायारी साहरे की बतौर जालों का जस़्ख से और मैं इसाबित कर दूंगा कि मेरे पूछे गए हर सवाल का तालुक इस के साथ है अब बताइए आपने सरकारी विद्याले में सिर्फ चार साल ही काम क्यों किया क्योंकि वहां जो मैं देख रहा था एक अध्यापक होने के नाते मेरे लिए शर्मनाक था कि वहां कि अध्यापकों ने शिक्षा जैसी सेवा को बाजारू बना दिया था कि स्कूल के बाहर दुकाने खोली थी उन्होंने और स्टूडेंट्स को टूशन पढ़ने के लिए मजबूर किया जाता था जब मैंने इस बात का विरोध किया तो मुझे तरह तरह के तरीखों से परिशान किया जाने लगा ठक कर ठक कर मैंने रेजाइन कर दिया आपने ग्यारा साल की सर्विस के बाद पुर्णिम देवी विद्यले क्यों छोड़ा कि वहां के प्रिंसिपल रंगनात राव से मेरी बिगड़ गई थी कि मेरा अपना आत्मसम्मान बचा पाना वहां भी मुश्किल हो गया था लेकिन इस बार आप स्कूल से हटे नहीं आपको हटाया गया है हां आप आप असा कह सकते हैं मास्तर जी काम में घाएर जिम्मेदार और लापर्वाह थे मसलन हिंदी के प्रेड में आप अपनी क्लास से हमेशा गायब रहते थे ऐसा एक ही बार हुआ था और क्लास से गायब होकर कोई पाप का काम करने नहीं गया था हमारे स्कूल के चपराशी के घर गया था मैं उसे बहुत में मारा है है ऐसा किया था मैंने क्योंकि स्कूल मेंटेंस के लिए ट्रस्स जो रकम मिली थी उसमें पांच लाख रुपए का घोटाला हुआ था और यह रकम प्रिंसिपल के अलावा और भी लोगों में बटी थी और इस घिनोने काम को अंजाम देने के लिए कुल करने का सब बाते मुझे पडburgh करती है दिल व दिमाग से निकाल देना चाहता हूं उनी बातों को अदालत में और आपको बता देना चाहता हूं कि मुझा अडालत से बाहर भी परेशान किया जा रहा है तो मेरे साहरत है कोशित की जगसार्य नियुकर दि describes जार्थ जजज साब मैं कबूतरों को दाना डालता हूं तो मेरी सुरक्षा में तैनाद गाड मेरे पीछे खड़ा होकर उपर गोली चलाता है पूछताश के लिए मुझे पुलिस पीछे के दर्माजे से अंदर लेकर जाती है पूछताश के बाद पुलिस टेशन से मुझे खर ले जाया जाता है तो जीप उल्टी चलाई जाती है और तो और मैं बंदिर में पुजारी से प्रसाद मांगता हूं तो प्रसाद की जगा मेरे हाथ में बिच्छू रख दिया जाता है मैं यह नहीं कह रहा बाबजी आप कहना क्या चाहते थे आपकी कोई बात का मतलब भी नहीं बनता था वो कोट है बाबजी कोट मुझे निकली हर बात को पकड़कर वो खेल खेलते हैं आपने अपना मजाक मेरा निस अच्चाहि का हुआ था मैंने जो भी बोला बिल्कुर सही बोला था वह था मेरे साथ क्या धिमांग फिर गया मेरा उचनिवार को गनेश चतुर्ती के दिन पैदा हुआ था दोपैर को 20 मेरे जम्हारत का सेने मिनट सी एक सबकिया गार अब गांन पर फोह कंपार्टमेंट सबलाक कंड़ने को टब के का इंट ने कि कोट में कहीं हुई मेरी बातें बहकी हो सकती है उम्र के बोज में अपना दिमागी संतुलन भी खो बैठाओं ये भी सच हो सकता है अब लेकिन विशाल ये तो नहीं हो सकता कि मैं शराप पीने लगाओ ये बोतल मेरे बैग में रखी गई है मुझे परिशान करने के लिए बस बाब जी अब आपको कुछ और बोलने की जरूरत नहीं कि अब आप अब अब आप अब आप अब मेरे साथ है नहीं जा सकते हैं कि तुम को अंदराने के लिए मना किया ना इसी भी साब मैं आपको अब सब कुछ मेरे सामने होगा मेरे बाबजी से क्या पूछा जाता है क्या लिखाया जाता है सब कुछ कि अच्छा जाता है अच्छा जाता है अच्छा जाता है कि मैं कि अच्छा फिर फिरों मजा किया होगा विस इंस्पेक्टर उजनों कोड के ब Creating तुम हीं ने दिया था तो फिर वो दारू की बाटल भी तुम ही ने डाली होगी के ना क्या चाहता तू झाला है तू 요 Virtu Uuuu! Aaaa! Pişal! Pişal! Pişal, rukyaaall! Rukyaaall! Yolabu cek! Yolabu cek, Pişal! Come on! देखिए, गिरी बाबु, विशाल का जल्दी छूटना मुश्किल है. केस काफी बिगड गया है, क्योंकि उसने पुलिस वालों पर हाथ उठाया है. आप कोशिश तो कीजिए, वकील साब. कोशिश कर लेते हैं, लेकिन चांसिस बहुत कम है. जच साब, मेरा नम सचिदा नंदर्ग नहीं होत रही है. मेरा केस भी आप ही की कोट में है. मैं पुलिस का गवा हूँ. एक तरह से मैंने कानून की मदद की है. लेकिन कुछ लोगों ने मेरे बेटे को जूटे कून के इल्जाम में लॉकर में बंद करवा दिया है. आप उसकी जमानत करवा दीजे. बाद में उसका भी केस कानूनी तरीके से चले कोई बात नहीं. जच साब मैं आपका बहुत दाबारी रोंगा. देखिए इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता. पुलिस की करवाई में हमारा कोई दखल नहीं होता. आम सॉरी. जच साब मेरे बात चुलिए. जच साब मेरे बेटे की जिंद्री एका सवाल है. यहां मेरी आत्मा पर बोज बढ़ता जा रहा है. क्योंकि मैं ही उसे मार मारकर पुलिस टेशन तक ले गया था. यह सच्चिद अलंड स्कूल मस्टर. दोहजार रुपे महावार की तंखावाला सरकारी गुलाम मुझ पर भारी पढ़ रहा है. जस्पाल राना पर भरी पढ़ रहा है. एक लड़की के अपहरन का चश्मदीत गवा बन गया है. यह जानते हुए भी कि उस लड़की को मेरे बेटे ने उड़ाया था. मामूली साम मास्टर. मामूली साम मास्टर चश्मदीत गवा. जिसमें यह सब अपने आँखों से देखा है. मास्टर सच्चिता अनंद अगनी होत रही है. कामले साथ, नागेश को दो घंटे के लिए लाक अप से बाहर निका रहा है. और यह बात सिर्फ तुमारे खास लोगों की जानकारी में होनी चाहिए. और आज रात के लिए मास्टर जी की सिक्रेटी हटा दो. अब यह नया क्या है? कुछ मुझे भी तो बताओ. राना साब, अब तो यह केस आने वाली इसी तारिक में निपड़ जाएगा. देखकर बोलने की बीमारी है ना इस मास्टर को, अब मैं जो उसे दिखाऊंगा, कोल्ट में बोलना बहुत भारी पड़ेगा उस मास्टर को. कर दो मा ये दूद पीलो फिर दवायां भी तो लेनी है आपको नहीं बेटे और कितनी दवायां खिलाओगी मुझे मैं इतनी बिमार थोड़ी हूँ आज पूरे पांच दिन होके विशाल को देखें क्या केते हैं वकील साहब कब तक छूटेगा वो वैसे हम पूरी कुशिश कर रहे हैं के विशाल जल से जल छूट जाए कल हमने कोट में अपील भी कर दिये बस वो जल्दी ही बाहर आ जाएग इतनी रात हो गई है यह भी अभी तक घर नहीं लोटे हुआ हां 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 क्या हुआ है नमस्ते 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 बाबुजे कैसी बेटा ठीक हो क्या बात है क्या फिर कुछ कुछ नहीं है कोई बात नहीं है और मैं तो इतनी रात तक कोई खास काम निपटा भी नहीं रहा था कि यूही गाडन में बैठा था कब आख लग गई पता ही नहीं चला कब आख लग गई पता ही नहीं चला तो फिकर मत करो गायतरी अब इस अध्याय का समापन बस हो नहीं वाला है कल कोट की तारीक है ना कि सब ठीक हो जाएगा जल्दी छूट जाएगा तो मैं जैज साब को मिला था उनके बंगले पर बहुत नेक इंसान है मेरे केज का फैसला तो आज की तारीक में हो जाएगा उसके बाद उसके बाद मैं तेरी जमानत के लिए बहुत दौड भाग करूँगा अब तो अच्छे अच्छे वकीलों से मेरी जान पहचान भी हो गई है तेरा केस में किसी अच्छे वकील को सौपूँगा अच्छपन में तो मेरी इस घड़ी के साथ खेला करता था एक बार मैंने तरह स्कूल बैक से भी बरामत की थे याद है याद है मैंने तेरी को एक चपत भी लगाई थी पिछले कुछ दिनों से मेरे लिए घड़ी बेजानसी हो गई है इसकी सुयों की रफतार से मैं दाल में नहीं मिला पा रहा हूं तो इसे न इसे तू रख ले शायद शायद तू इसकी रफतार पकड़ सके जल्दी छूट जाएगा तो कि अच्छ आज कोड की कार्यवाहि के लिए मांसिक तौर पर आप पूरी तरह से तैयार हैं हाँ मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं और तैयार भी आप कार्वाई शुरू कीजिए मिलाड ये रही पैनल अफ डॉक्टर्स के रिपोर्ट इस रिपोर्ट के बारे में मैं कुछ देर के बाद बात करूंगा मैं लॉर्ड इस सच्चाई से इंकार नहीं किया जा सकता कि एक गवाह को अदालत की कार्यवाही में जहनी तौर पर पर परेशान होना पड़ता है कानून के हाथों कोई गलत फैसला ना हो इसलिए अदालत में कुछ मुद्दों को बार बार दोहराना पड़ता है चेड़ना पड़ता है आज गवाह के कटखरे में खड़े एक अध्यापक के चेहरे पर परेशाने देख कर मुझे भी बहुत दुख होता है माई लॉर्ड मेरे जिन्दगी में एक अध्यापक की बहुत बड़ी आहमेथ है मैं बच्पन में बहुत बड़ा शरारती था और एक अध्यापक ने मुझे सुधारा था उसी अध्यापक से मेरे जिवन को एक सही दिशा मिली इसलिए आज मैं हर अध्यापक की बड़ी इज़त करता हूँ आज कानून का हिमायती होने के नाते मैं अदालत की मर्यादा को बचाने की कोशिश में लगा हूँ जहां एक तरफ इस बात की मुझे खुशी है वहां दूसरी तरफ अफसोस इस बात का है कि मेरी इस कोशिश में एक अध्यापक को परेशान होना पड़ रहा है हाँ तो मास्टर जी 13 अक्टोबर की रात को आपने जो भी देखा मैं फिर एक बारा दालत के सामने रख रहा हूँ आप एक बयान को दोहरा रहा हूँ तो 13 अक्टोबर की रात को 11.30 बजे आप वरली नाके के 3.30 चौरा हिससे गुजर रहे थे आपने एक लड़की की चीख सुनी आपने देखा कि कुछ लोग एक लड़की को उठाकर पुलीश जीप में डालते हैं उन लोगों में से आप नागे श्राना को पहचानते हैं आप उन्हें रोकने के लिए आवाज भी देते हैं लेकिन आपकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंचती लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है कि उस लड़की की चीख आप तक पहुंच पाती है और आपकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंचती नहीं इसकी भी एक वज़ा थी आप नहीं बताया था और बिल्कुल दुरुस्त था आपको याद हैं? मैं मैं बताता हूं मैं बताता हूं जहां यह घटना हुई वहां पास में एक रेलवे ट्रैक था जहां से एक ट्रेन गुजर रही थी जिसकी वज़़से आपकी आवाज दब गई हाँ ऐसा ही है हाँ तो यह आपने तीन बत्ति की बाई तरफ से यानिके चितरा सिनेमा के पीछ ladies जो वरली नाके तरफ जयाती है वहां यह घटना देखिए मतलब आत वरली नाके से काफी दूर कहड़े थे प्यरीडी स्थैंट की बाई कि नहीं मैं मंदिर के पास नहीं खड़ा था मैं चर्च के पास खड़ा था हां हां ठीक कहे रहे हैं आप आप चर्च के पास खड़े थे अच्छा नागेश और उसके साथियों ने लड़की को उठा कर जिस गाड़ी में रखा वो पुलीश जीप थी हां मैं कितनी बार क्या दूर हरमार मंदिर के पास से चर्च के पास से गुजर रहे थे आपने एक लड़की की चीख सुनी आपने देखा वरली विलेज की तरफ जाने वाली रोड के पास रेलवे की पुराने बीडिंग से कुछ लोग एक लड़की को जबरन उठाकर ले जा रहे थे आपने गुस लड़की चिलाई आपने देखा, आप चिलाए, ट्रेन गुजरी, आपकी आवाज दब गई, लोगों ने लड़की को उठा कर एम्बूलेंस में डाला, चले गए, कुछ सुदार चाहते हैं आप इसमें, चाहते हैं सुदार कुछ, नहीं, सब कुछ ऐसे हुआ था, सोच कर ब आफ़ों में पूरी घटना अदालत के सामने रख दे हैं, मैं रात को वरली नाके से गुजरा, पूरी बात बताएए, पूरी बात, क्या वक था, क्या टाइम था उस वागड़ी में, याद कीजे थोड़ा पीछे जाएए, कहां से आ रहे थे आप, कहां से आ रहे थे आप, मैं आखरी लोकल से चेंबूर पे उत्रा और बस लेने के लिए नाके से गुजरा मास्टर जी आप वरली नाके से गुजर रहे थे आखरी ट्रेन से आप चेंबूर नहीं महालक्ष्मी उत्रे होंगे आखरी ट्रेन इसका मतलब है कि आप बारा साड़े बारा बज़े महालक्ष्मी स्टेशन उत्रे एक बज़े वरली नाका पहुचे इसका मतलब यह है कि यह घटना जो घटी वो एक बज़े के आसपास हुई लेकिन आप तो बार बार ये दोहरा ते आ रहे हैं अपने बयान में कि यह घटना ग्यारा से साड़े ग्यारा के बीच हुई और अगर ग्यारा से साड़े ग्यारा बज़े तक आप वरले नाके पित थे तो महालक्ष्मी जिस ट्रेन से उत्रे थे वो आखरी ट्रेन नहीं थ रहा था महालक्ष में उत्रा था आप किस ट्रेन से किस वक्त कहां उत्रे ये सवाल आपके लिए अभी खड़ा है कि वरले नाकी की वो जगह जहां खड़े होकर आपने ये पूरी खटना देखी आपके पीछे को इमारत थी हमें हरुमान मंदिर के पास आपके पिछे मंदि नहीं था चर्ष थाट चर्ष तृज है आपने आपके महालक्ष में उतारे तो कभी चेंबूर घटना के वक्त आपके रही मंदिर के पास जिस गाड़ी में लड़की को टाला गया वो थी कभी पूलीज छीप होती है तो कभी delle اफ अपने ही किस्से को समझाने में हुए हैं जुटा नहीं हूं मैं मेरी हर बात सत्य है 13 अक्टूबर को नागेश उसके साथ यो लड़की को उठा तो मैंने जिस गाड़ी में देखा था वह पुलिस जीब थी और यह हादसा रात को साड़े 11 बजे हुआ था जहां से खड़ा मैं सब कुछ देख रहा था उसके समझ में कुछ आया की नहीं इसका मतलब कल रात आपने ये घटना दोबारा देखी कल रात चेंबूर नाके पर नागेश ने फिर से लड़की को उठाया था लॉर्ड मास्टर जी के इस किस्से के तार को मैं छेड़ना नहीं चाहता नागेश जिसे क्राइम ब्रांच के लॉक अप में पुलिस सुरक्षा में पूरी एहतियाद के साथ रखा गया है उसे कल रात मास्टर जी ने चेंबूर नाके पर देखा मास्टर जी की दिमागी हालत को बहतर समझने के लिए मैं आपके टेबल पर रखी हुए रिपोर्ट पर आना चाहता हूँ रिपोर्ट में ये साफ है उन डॉक्टर्स ने भी मास्टर जी को दिमाग की एक खास बिमारी का शिकार पाया है क्या मतलब है आपका एक मिनिट एक मिनिट आपको बोलने का मौका दिया जागा एक मिन whilst अईसे के सिस में पेस्ट की मेंटर कंडिशन ऐसी हो जाती है कि वो आँखों से देखता कुछ है और समझता कुछ और है मसलन सडक पर वो भीड देखता है मजमा लगा हुआ है तमाशे का लोग मजा ले रहे हैं उसे लगता है किसे को पीटा जा रहा है पस या ट्रेन पकड़नी की जल्दबाजी में सामने से कोई भागता हुआ नजर आता है उसे लगता है उसका खून करने आ रहा है ऐसा आदमी हाथ के रुमाल को सामप समझकर चीख सकता है किसी के हाथ में पकड़वी कलम को रिवालवर समझ सकता है टेलिफोन की घंटी को बिजली का कड़कना समझकर घर के खड़की दरवाजे बन कर सकता है ऐसे आदमी के लिए हर चीज़ के मायने उसकी पहचान कुछ और बन जाती है ऐसे आदमी को हर चीज़ से एक खास किसम का डर बना रहता है अभी रुमाल कलम, टेलिफोन, साम, बिच्चू इन सब की बनावट अलगए-लगए इनका कामकाज अलगा अलगा, इनका रंण रूप अलगा है, बिलकुल अलगा है अब आप मुझे बताएएम अश्रीजे आपके जिब में क्या रखा हुआ है मैं आपका खेल समझ गया, वकील साहब मैं समझ गया कि आप अदालत में ये थाबित करना चाहते है कि सचिदानन अग्नी होतरी जो इस वक्त इस गभा के कटखाने में खड़ा है एक पागल आदमी है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं पागल आदमी नहीं हूं मैंने वही बोला है जो मैंने देखा है और मैंने आज तक जिंदिके में कभी जूट नहीं बोला है आप जानना चाहते हैं कि मेरी जेब में क्या है मैं आपको यहां तक बता सकता हूँ कि आपकी जेब में क्या है मेरी जेब में ये कलम है जिससे लिखा जाता है जानता हूं कि दिवार पर जो चीज है वो एक घड़ी है और उसमें इस वक्त चार बच कर 28 मिलट हुए है जानता हूं जो आद्वी उस मषीन के आगे बैठा है वो एक टाईप रइटर है मैं जानता हूं कि टैलिफोन से बात की जाती है करम से लिखा जाता है मैं यह जानता हूं कि रोगों की बिर्वीं है और अम क्याइख रहा है और उसके साथ बैठा है मेरे संथी है जानता हूं को मेर ब्याइफ्स सण होIR और उसे छोड़ा नहीं जा रहा हूं चैना है यह कवर है और और व्यादा करना चाहते है व्योलें मैं चानता हूं यह कलब नहीं एक रिवॉल्वर है और इसे आद भी मर सकता है आप जाना चाहते है कैसे आप जाना चाहते ना कैसे यह दिखिया है थे हाँ कैत्री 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 हखी हम हाख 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 हुआ हाख हाख तेरा बाप सर फिरा था उसने मेरे सामने जस्पाल राना के सामने ऐसे हालात कड़े कर दिये कि मुझे अपने ही हातों अपने बेटे को लव लोहान करना पड़ा तेरा बाप मर तो गया लेकिन उसकी सजा अपी तक पूरी नहीं हुई कहते हैं कि बाप के शरीर को जब तक बेटे के हाथों आग ना मिले उसे मुक्ष नहीं मिलता और मैंने कुछ ऐसा बंदोबस्त किया है कि मास्टर की चिता को तेरे हाथों आग नहीं मिलेगी कोर्ट आउडर के हिसाब चुछ आपको मामूली से स्कूल मास्टर का खून इतना गरम होगा इसका मुझे अंदाजा ही नहीं था कामले ठंडा करो इसे ठंडा करो इसे कर को तेरे हांग्रों आपको आपको मैं प्रूम्रों आपको कि यह लेके जारे हैं कि यह कैसे हुए एक बेटा आपने पिता का अंते हम सिल्सकार नहीं कर सकता चलो जल्दी का सौर्जी को जी लुक जाओ मैंने कहा ना जब तक मेरा बेटा नहीं आ जाता यह अरती नहीं कसी जाएंगी छोड़ो गामरे सहाब विशाल मास्टर जी का एकलोता बेटा है क्या आपका कानून आपकी अदालत यह भी नहीं जानती कि पिता की चिता को देखिए गरीवाबू कोड के ओर्डर् कि मास्टर जी का अंतीम संसकार साथ बज़े से पहले पुलिस सिक्यारिटी में हो जाना चाहिए यह सब मुझे अच्छा तो नहीं रगड़ा और क्या करो ड्यूटी तो करनी ही पड़ेगी नहीं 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 साब ठीक है बिलकुल ठीक है आप अच्छी तरह से अपनी ड्य थी अपनी यूफ किसा नहीं दो कि अजी में दो ना गयोया हूं अँए ना है दो कि पाया इनके सर में थे, वो हमने साफ कर दिये, यह कुछ दवाईया लिखकर दे रहा हूँ, यह मंगवा देजाए। कर देजाए। कर दो देजाए। कर देजाए। कर देजाए। यह कर देजाए। झाल, झाल, झाल खबरदार अगर जेब से चिखी निकाली बंटेश्वर राणा साहब मैं तो रुमाल निकाल रहा हूँ जी अब देखे राणा साहब इस बार बड़े भाईया ने कौन सी चाल चली है लिखा है भती जी की शादी तब तक नहीं हो सकती जब तक वो जमीन ना बेश दू अब आप ही बताईये राणा साहब जमीन को बेश कर मैं अपने दादा की आत्मा को दुखी तो नहीं कर सकता ना जी वो हमारे पुर्खों की जमीन है जी किस जमीन की बात कर रहे हो वही धाई बीघा धॉल पूर से फिर से बड़े भाईया की चिट्थी आई है जी निकालो हलो अच्छा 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 राना साहब विशाल जेल तोड़कर भाग गया कामले साहब ये खुश खबरी देते हुए आपका सीना तो बहुत फूल गया होगा तो अब अपरादी जेल तोड़तर भागने लगे हैं च्छा आप मैंने तुमसे कितनी बार कहा था कि विशाल के ओपर करी नजर रखना इडियाट अगीश कहा है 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 पिच्छू पड़े अगीश कहा है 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 कोई ना जान मेरी उम्रापी सत्रा है मेरे माजूम जवानी को यहां खत्रा है कोई आफोस मेरे दिल पे यहां भार कर कोई तुछ दे कोई चुप चुप की मुझे प्यार कर कैसे बच्छों में यहां सारे चड़े कुछ चद के ओपर कुछ अगी चेए कि चुपले, मेरे पिच्छु पले, मेरे पिच्छु पले, मेरे पिच्छु पले, कुछ लेरे के हांगे, कुछ पीछे करने, कुछ छाते के होब, कुछ नीचे करने, पिछु बड मेरे कि जुब बड मेरे पिछु बड मेरे कि जुब । हएगे! है य है य है य है कि अ कि अगरा टो रॉल में ले खुदिघल टॉजिए एंग कि अगि मैं ले खुब अगराओ ले धुब बगम हुआ ुआ हुआ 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 ठाँ गुछ कर दो दो नहीं? थोड़ो आप आप अप कि अप कि अप पर नियुक्त कि अप कि नियुक्त नियुक्त आप देखते जाएए चौवीस घंटे के अंदर उस विशाल की लाश आपके सामने होगी अज़ाना तेरे नागेश को चिता पे लिटा दिया है मैंने क्या है एलो तेरी वज़े से मैं अपने बाप की चिता को आग नहीं दे पाया था मगर तू अपने बेटे की जलती हुई चिता को देख सकता है क्या वख्वास कर रहे हो तुम नागेश को किसी शमशान में चला कर मैं उस शमशान को अपवित्र नहीं करना चाहता था तेर करेगा तो राख क्या हुआ रहा रासाम यह आग कैसी यह आग नहीं यह नागेश है नागेश मैंने पहले दिन इससे कहा था भाया शरमा मा जो भी बात कर लिए कर लो सी यह यह अगर चार टांगे होती तो इसका जवाब पूछो इससे सही है सही अगर चार टांगे होती नहीं इसकी तो क्या हाल है प्रधान साहब अपने परिवार वालों से नहीं मिलवा होगे हाँ क्यों नहीं यह मेरा बड़ा बेटा है विनोद अमरिका में डॉक्टर है यह मेरी बड़ी बहु है और यह मेरा छोटा बेटा है पट्ना में फैक्टरी प्लान कर रहा है यह मेरी वाइफ और यह मेरा पोता है रिको मेरा नाम विशाल है मैं तुहारे दादाजी का एकक्लाइंट हूं तुह मेरे दादाजी ने मुझे बड़े मुशकिल से केश में डाल दियाıs जिसका क्या हलोगा मुझे नहीं कानून की दुनिया में बहुत बड़ी जगा बनाई है अदालत में केस जीतने के लिए इनका फेका हुआ हर तीर निशाने पर लगता है सच जूट के फर्क का ये यूँ खुलासा करते हैं यूँ इनसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए किसी भी जज की कलम इनकी दलीलों के खिलाफ नहीं उपते आदमी तो इतने नेक है कि खुद की तारीफ सुनना भी पसद नहीं करते हैं जाओ तुम अपने कब आप जाए क्यों प्रधान साब खुद की तारीफ सुनकर पसी नहीं हो रहा है किसी के मुझसे कोई आवाज नहीं निकलेगी कि कहते हैं जब मेरा पाप मरा था तो मेरी मां की आवाज बंद हो गई थी बच्पन में तुझे एक अध्याबक में सुधारा था उस अध्याबक की वज़ा से तुझे एक नहीं दिशा मिली थी और मुझे एक वकील की वज़ कर दो लगता उसने फोन की लाइन काट दिये और उसने दर्वाजें भी बाहर से बंद कर दिये हैं मुझे माफ कर दो नहीं प्रदान साहब बड़ी बड़ी अदालतों में उची अवाज के साथ जिसकी उंगली उठते हो वह हग जोड़कर माफी मांगे अच्छा नहीं लगता मुझे मत मारो मैं कोर्ट में तुम्हारे ले कुछ कुछ भी कर गोड़ी तु कभी देख नहीं पाएगा प्रदान देखता तो तू इंसानों जैसा है तो टांगे मूँ हाथ सर पर तेरी नसल तेरी कौम कुछ और ही है तू इस दुनिया से अलग है प्रदान और हम अलग देखना चाहता है देख मेरे खुन का रंग लाल है तेरे खुन का रंग लाल नहीं हो सकता मशूर वकील अशोक प्रदान गोल्ड मेडलिस्ट अब इस तुनिया में नहीं रहे कल अपने बाप को कंधा देते वक्त अपने दिल और दिमाग में ये बात कायम रखना के इक पाप को नहीं पाप को कंधा दे रहे हो आलो अलो कामले सहाब काहन बोलाए और आrd вами नागेश और आदा हूं आदां मे जिन्दा हो झाआ है में मैं जिन्दा हूँ काबले सहाब कहां से बोल रहे हो इस वक्त तुम फिकर मत करना नागेश मैं अभी वहाँ पहुंचा अच्छा मुझे ये बताओ आदमी इस वक्त यहां नहीं है वह बहुत दर लग रहा है काबले सहाब प्लीज आप जल्दी आये काबले सहाब प्लीज जल लाँको भाँको प्लीज आप जल्दी आप जल्दी आप काबले सहाब। कुपार थाओखखग औरिय। स्antis स temptation कुपे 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 और मुईड laughing isto sentence embarol! aza यह कुपे काई हाओखखभा हाँ हुआ घастन खंगा हुआ को घ evil हुआ हёँ हुआ हुआ हुआасс रहा हुआ हो तो तो अप-दास कः तो खरको तोब युए हुआ हुआ को घूल व् हुआ हThen कजाजार रहा ही, पज़ जजजान, वहाहा AUDIENCE पास ठहा ही, जड़ाम. आज़ मुझा ही, जगों आए व्दवा रहन पाफ़ ठीज़ धिरे टो मैं、 घ्प्रीव डे लाyll!! है? ते पूसे पूसे के लाजी के लाएंचे लीडे it एको एक पर जाज हम जो. रहा, ऑड मैं ! हाह! हाह! यज्य हसे झाज बसे, हाह, अटी हमा... रहन लूचिव सुमू, जा लाई सब्सक्राइब दो हालो रानसाम मैं पटल बोल रहा हूं विशाल यहां नैशनल होटल में बैटके चाय पी रहा है के नागेश। एपकर नागेश। के नागेश। कंदब। और मैंने नागेश को टेक्शी पे देखा है कंदब। कंदूअ यहां नहीं को यहां को यहीं कुछ नगेश! मैं इस बार्टोंटी, वगले वगले थो यहाले or टाक्षी परा नगेश! मैंने टेक्सी को रोको! नगेश! मैंने बच्चे मैंने! नगेश! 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 बागेसите लगो, गेसी को ! 1, 2, 3 ठाकसी को दोतो! अग एाकस! धACH! अग एाकस!" ठाकसी को दोतो! झाकसी! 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 झाकक! झाक entity... कोुछने ह। दागें, दागें, मेरे बच्चे, दागें ठाना याद है तुमने जेल में आकर मुझसे क्या कहा था विशाल अगनी होतरी मैंने ऐसा बंदोबस्त किया है कि तुम अपने बाप की चिता को आग नहीं दे पाउगे याद है अब कैसा लगा मेरा बंदबस्त रानाजी तो निकलना है धाल पूर रानाजी तो यज रानाजी मेरा घ przysz्सके र्सब्सु भी तो रानाजी तो पूर तो है तो? लख घाज। हाई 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 कर दो! कर दो कर दो! कर दो! अ... नच़्опन겠어! वह खुची हैन 5 만ण को भी तर्यक्स म tutti अगरा है अस तुक है अखरा है आज मैं आज है फजला दया सुिर्गाटा धिजिए दिए सकत। कर दो दो, को कि मिल दोनाँ दोनाँ 우зд म critic सकत। दोनाँ दोना दोनाँ! हुड़ा धजतला दोनाँ कर दोना दोना दोनाँ हुआूँ लग ुआुआuest.. उन्हाँ! कि उन्हाँ! कर फिसा ठीपके प्रॉब राव रपार फिसा रहा है हुआ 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 है तरी हम लेठो गै तर दो उलाए तेस सिखने दृटमा, एकी तो कीोह कर देपिंग खाफिंग में आपंग 3 की दोस्ट हूलाए उलाए एको है, हम में Hangokrat‬ प्रक को जगात प्रक में थक्रणी को झाले जल झाले जो जादोगी इन्ट कर दोड़ी। झाल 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 कि हो पुटाएट कि अृर माु दुटाय जफरे टाई झो जा मैंगा टे ए पार ओे जा कि अ अ झो गुटे जा इंगा वने नॉके ए झांगा bureau झाल वा प्रैवा llega से फिर्प्राइज की फिर्पनिवा York शर्पनिट प्रीव ह MOD LOOK龙ी कीफ小ोष फिर्मी अनले घर फिर कारी जा उदुने होगो क Unsure कर दो कर दो माषिट को तुम्हारे दूसरे पक्ष को जान लेने के बाद है चे ऑच्मीटी सतीजे पर पहुंची है कि तुम्हारी व्म्र खायत को कम करके सिर्फ चार साल कर दिया जाएं कऊ मेरी सदा का Kiさ के मैं से कुछ साल कम करके big काम नहीं होने वाला अरे अगर कुछ काम करना ही है तो फिर हलात ऐसे बनाई है कि फिर मेरे जासा फिशाल यहां बैठ कर आप लोगों को शर्मिंदा ना करें वाहत मेरी सजा कम करने मेरी सजा कम करेंगे झाल यहां बैठ करने कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो